Blood relation हमारा टॉपिक है, यानी कि हिंदी में बोले तो खूनी रिश्ते, ठीक है। अब खून होता है लाल और रिश्ते हमेशा ब्लैक होते हैं, यही होता है, रियलिटी भी यही है। तो इसलिए ब्लड को लाल तरीके से और रिलेशन ब्लैक कलर में, ठीक है। चलो तो हिंदी में क्या लिखेंगे भाई इसको? खूनी रिश्ते, ठीक है। तो खूनी रिश्ते थोड़े खतरनाक होते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से समझना है और ध्यान से चीज़ों को समझते हुए चलना है, ठीक है। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक हमारा Blood Relation. क्लास वन है ये इसका। चलो भाई देखो, कोई भी क्वेश्चन होगा हमारा, उसका हम एक ब्लड ट्री बनाएंगे। अब ब्लड ट्री का सबका अपना अपना एक तरीका होता है कि सर मैं इस तरीके से बनाता हूँ, मैं प्लस माइनस लिखता हूँ, ये लिखता हूँ, वो लिखता हूँ, वो सारी चीज़ें हम लोग कर लेंगे, ठीक है। उससे पहले मैं एक और भी बताता हूँ। देखो सबसे पहले मैं आपको ये क्वेश्चंस कराऊंगा जो कि आपने शायद जो मेरे पुराने वीडियोज़ उसमें भी देखे होंगे, ठीक है, जो ऑलरेडी अवेलेबल वीडियोज़ हैं we recorded. ये करके फिर कोडेड में मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा, इसमें कुछ नए क्वेश्चन ऐड किए। यहाँ पे जो क्वेश्चंस ये अभी आप लोग लास्ट में आएंगे, ये क्वेश्चन फ्रेश क्वेश्चंस हैं, आपको आज से पहले की किसी वीडियो में नहीं मिलेंगे, ना तो ऑलरेडी रिकॉर्डेड वीडियो पड़ी हुई है उनमें, ना और कहीं पे। ये बिल्कुल फ्रेश क्वेश्चंस हैं। और खेल होगा जाके यहाँ पे फिर पजल टाइप जब Blood Relation आएगा, बहुत अच्छे तरीके से हमें इनको करना है। तीन तीन चार चार फैमिली बोलेगा, और जैसे ये पजल टाइप में जो आता है ना, एक पूरा पैराग्राफ दे देता है, एक बड़ा सा क्वेश्चन बना के दे देता है, उसके बाद में हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे जाके अब यहाँ तक पहुँचने के लिए हमें बेसिक्स को बड़ा मजबूत करना होगा, तब जाके हम लोग क्या करेंगे, अच्छी जगह पे उस क्वेश्चंस को करने लायक पहुँचेंगे, ठीक है। तो पहले आप लोगों को ब्लड ट्री बनाना सीखना है। ब्लड ट्री बनाने के लिए सभी को रिश्तेदारी को अच्छे से समझना है, किस रिश्ते को हम कैसे बनाएंगे, आप लोग कैसे करते हो, क्या बेस्ट हो सकता है आपके लिए, वो आपकी चॉइस है। जो मेरी चॉइस है वो मैं आपको बता देता हूँ। मैं प्लस माइनस से उससे नहीं करता हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, प्लस माइनस में कहीं आपने जल्दबाजी में ऐसे प्लस लिखा और कहीं आपने ऐसे ऐसे लिख दिया और कहीं पे आपने प्लस को माइनस समझ लिया या और कुछ हो गया। कहीं आप ऐसे कपल के दो लाइन बनाते हो, कहीं आपने कुछ मतलब कहीं भी कुछ भी छोटी सी भी अगर जल्दबाजी में कहीं लिखने में भी थोड़ा इधर उधर होता है बड़े डायग्राम में तो दिक्कत हो जाती है, इसलिए मैं प्लस माइनस से नहीं करवाता हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा, हमेशा सबसे पहले रिश्तेदारी में दो तरीके की मेल और फीमेल पहचानना आना चाहिए आप लोगों को, फीमेल और मेल, तो जब भी हम लोग फीमेल को मेंशन करेंगे तो एक सर्कल से मेंशन कर देंगे और मेल को मेंशन करेंगे तो एक रेक्टेंगल से मेंशन कर देंगे। ये एक बेसिक सा तरीका हो गया आप लोगों का, ठीक है। ऊपर की पीढ़ी, अगर मैं जनरेशन की बात करूं, पीढ़ियों की बात करूं, जैसे जैसे जनरेशन बढ़ेगी हम लोग ऊपर ले जाएंगे, जैसे जैसे जनरेशन घटेगी हम नीचे आएंगे, बाद की जनरेशन आएगी तो मतलब अगर आप यहाँ पे हो, अगर आप यहाँ पे हो तो आपके माता पिता वाली जनरेशन यहाँ पे इससे ऊपर आएगी आपसे, और आपके दादा दादी की यहाँ पे आएगी, और आपके परदादा और दादा की यहाँ पे आएगी। अगर आपके परदादा और दादी यहाँ पर हैं तो आपके दादा यहाँ पर हैं, आपके पिताजी माताजी यहाँ पर हैं और आप खुद यहाँ पर हैं। तो इस तरीके से ऊपर जाएंगे तो जनरेशन पुरानी होती जाएगी, नीचे आएंगे तो जनरेशन नहीं होती चली जाएगी। दो चीज़ें तो ये सीख ली हम लोगों ने। अब बात करते हैं हम लोग, सेम जनरेशन होगी तो एक लाइन में होगा, अलग-अलग जनरेशन होगी तो ऊपर नीचे होंगे। तो मैं कुछ सेंटेंस आपके सामने ऐसे बोल रहा हूँ, जैसे मान लो मैं बोलता हूँ आप सभी लोगों को, A is father of B, Hindi में भी लिख देता हूँ भाई, ए बी के पिता है, है ना, ए बी के पिता है। ये आपको क्या करना है, डायग्राम बनाना है इसका। इसका जब आप लोग डायग्राम बनाएंगे तो आपको पता है ए पिता है, तो सबसे पहली बात आ गई कि ए बी से ऊपर आएगा कि नहीं आएगा बताओ। और पिता है इसका मतलब मेल है तो रेक्टेंगल के अंदर आएगा। बी इसका बेटा या बेटी क्या है आपको पता है क्या? हाँ, आपके कमेंट्स पढ़ रहा हूं मैं, ठीक है, जो भी आप कर रहे हो। तो ए के नीचे क्या आएगा, बी आएगा, लेकिन ए बेटा या बेटी हमें नहीं पता, तो बी का जेंडर हम, बी ए का पता है, बी का जेंडर हमें नहीं पता है। बी का हम ये नहीं बोल सकते मेल है या फीमेल है, तो इस तरीके से बनेगा। लेकिन बी बेटा या बेटी तो नीचे वाली जनरेशन में आएगा। इसी तरीके से अगर यहाँ पे आ, मैं लाल पेन से काट रहा हूँ ताकि नोट्स में भी आप लोग समझ जाना। अगर मैं फादर की जगह मदर लिख दूं, पिता की जगह माता जी लिख दूं, तो क्या आ जाएगा, ए अब क्या हो जाएंगी, फीमेल हो जाएंगी, और बी उनका बेटा या बेटी होगा। बी का जेंडर अभी भी आपको नहीं पता है, ठीक है। एक तो ये छोटी सी चीज हो गई।
अब दूसरा sentence, A is son of B, A B का बेटा है भाई, है ना। तो बेटा है तो कैसे होगा? तो ए बी का बेटा है तो ऊपर जनरेशन में कौन आएगा, बी आएगा या ए आएगा? बी आएगा। लेकिन क्या आपको बी का पता है बी माता है या पिता है? नहीं पता, बी का जेंडर नहीं पता। इस बार ए का पता है कि ए क्या है मेरे पास में, ऐसे बनाएंगे इसको, ए क्या है, बेटा है। अब अगर मैं इसको यहां से काट दूं के सन की जगह डॉटर कर दूं, अब कई लोग सोच रहे होंगे ये क्या पढ़ा रहे हैं, बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे हम तो, ठीक है, जिसको बिल्कुल नहीं आता उसको भी पढ़ाएंगे। और आप लोगों को मैं son in law, father in law, sister in law, इनमें कंफ्यूजन वाले वर्ड्स आते हैं वो भी बताऊंगा, अंकल आंटी में भी कंफ्यूजन होता है वो भी बताऊंगा, सारी चीज़ें बताएंगे हम स्टेप बाय स्टेप। तो बी का एक पता है, जब बेटी हो जाएगी तो आपको क्या बोलेंगे, आपको अभी भी बी का जेंडर नहीं पता, लेकिन इस बार ए क्या हो गई, बेटी हो गई तो फीमेल हो गई, सिंपल सा लॉजिक। आगे चलते हैं, A is brother of B, A B का भाई है, तो भाई भाई या बहन जो भी होते हैं वो एक ही जनरेशन के होते हैं कि नहीं होते? एक ही जनरेशन के होते हैं तो मतलब एक ही लाइन में आएंगे, ठीक है। तो एक जनरेशन एक लाइन में आएगी। ए बी का भाई है तो ए भाई है तो ए का तो पता है मेल है या फीमेल है। अब कुछ लोग तो क्या करते हैं, इसके गोला लगा देते हैं। कुछ लोगों को लगता है कि भाई ये तो बहन का ही होगा, कोई ज़रूरी नहीं है, भाई का भाई भी हो सकता है। तो ये जो बी का जो सर्कल है ये बिल्कुल यहाँ पे गलत है, फीलिंग्स में नहीं बहन है, ठीक है। आपको पता है ए भाई है तो ए का ही जेंडर आपको पता है, बी का नहीं पता। बी बहन भी हो सकती है, भाई भी हो सकता है, ठीक है। इसके बाद में मैंने बोल दिया था मैं प्लस माइनस से मैं नहीं करूंगा पहले ही। अगर ब्रदर की जगह मैं सिस्टर लिख दूं, बहन लिख दूं, तो आपका आ जाएगा A is sister of B. अब इसमें और जो मैं नेक्स्ट स्टेप में जो लिख रहा हूं उसमें कई लोगों को कंफ्यूजन होता है। हाँ, A is husband of B, A भाई हस्बैंड है बी का। सर हस्बैंड वाइफ भी एक ही उसके अंदर आते हैं, एक ही जनरेशन में आते हैं, भाई बहन भी एक ही जनरेशन में थे, तो पता कैसे लगाएंगे? अगर ऐसे लिख दिया तो पता ही नहीं चलेगा भाई बहन है। इसके लिए एक सिंपल सा उपाय है, हम चारों तरफ एक सर्कल ड्रॉ करें, ए हस्बैंड है बी का, तो बोलेंगे सर ए का तो देखो हमें ए तो हस्बैंड है तो एक तो मेल है, हमें बी का तो पता ही नहीं।
भाई इस केस में दोनों का पता है, ए हस्बैंड है तो उसकी वाइफ ही होगी, तो ये फीमेल ही होगी, ठीक है। तो ऐसे कुछ और नहीं सोचना है, ठीक है। ए हस्बैंड है तो बी का, इस पे दोनों का जेंडर पता लग जाएगा। ए हस्बैंड है तो बी अपने आप वाइफ हो जाएगी, अगर बी को हस्बैंड बोलता तो ए वाइफ हो जाती, ठीक है। और अब ये कपल है, एक हस्बैंड वाइफ है, तो हम क्या करेंगे, इसके चारों तरफ एक इस तरीके से गोला लगा देंगे। इसका मतलब ये हो गया कपल हो गया, इसके नीचे बच्चे बच्चे आएंगे। हाँ हाँ भाई साहब जयदीप, आपका दिमाग ज़्यादा लगा रहे हो, बैंक वो चीज़ें नहीं मानता है, ठीक है। तो एक तो ये छोटी छोटी बातें थी जो जनरल रिलेशन होते थे भाई बहन का, माता पिता का और हस्बैंड वाइफ का, वो हमने देख लिया है, और बेटा बेटी का वो भी देख लिया है। इसके बाद में आते हैं कंफ्यूजिंग रिलेशन। बड़ा कंफ्यूजन होता है भी रिलेशंस में। अब सारे लोग देख लेना भाई कंफ्यूजिंग रिलेशन क्या क्या होते हैं, बताओ भाई। सबसे छोटा सबसे बड़ा कंफ्यूजन किस किस में होता है? हम्म अच्छा एक बात और है, ये सारा कंफ्यूजन पैदा अंग्रेजों ने ही किया है। हिंदुस्तानी कभी कंफ्यूजन, हिंदी में कभी कंफ्यूजन नहीं होता है, सारे कंफ्यूजन ये अंग्रेजों ने पैदा किया है, ठीक है ना। और अगर हमारा तो मतलब जो भी ए, हिंदी के अंदर तो क्लियर होता है, हिंदी में तो मामा मामा ही होता है, पता है कि हमारी मदर का ब्रदर होगा, ठीक है, मामी मामी ही होती है। लेकिन वहाँ पर अगर आपको ए, उसके अंदर दे दिया जाए तो बड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है, आपको पता ही नहीं लगता चाचा चाची मामा मामी में क्या फ़र्क है अगर इंग्लिश के अंदर दे दिया जाए तो, ठीक है। तो आपको ये नहीं, इन लॉज बड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, साली को भी सिस्टर इन लॉ बोल देते हैं, भाभी को भी सिस्टर इन लॉ बोल देते हैं। और हमारे तो हिंदी में क्लियरिटी है, साली और भाभी में क्या फ़र्क है, क्लियरिटी है, इंग्लिश में क्लियरिटी नहीं है। और लेकिन अब क्या कुछ लोग ये कुछ लोग ये दिमाग लगा रहे होंगे सर क्लियरिटी नहीं है तो कोई बात नहीं, हम क्यों सीखें इसको, हम तो सर ऊपर एक लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन आता है, उस पर टिक करके लैंग्वेज चेंज कर लेंगे, कर लेना कोई बात नहीं। वो क्या करता है एग्जामिनर लैंग्वेज चेंज करने पे ऐसे लिखता है ना, सिस्टर इन लॉ लिखा है मान लो अंग्रेजी में, तो आप ये सोचोगे कि इसका कंफ्यूजन दूर कर देगा। हिंदी में आजकल बड़ा छाना हो गया एग्जामिनर, वो क्या बोलेगा, अब जो भी हिंदी में गलत लिखूँ तो टेंशन मत लेना, सिस्टर इन लॉ लिख देगा, ये लो कर ले लो कंफ्यूजन दूर कर लो हिंदी में, ऐसे लिख देगा हिंदी में उसको। तो इसलिए क्या करना पड़ेगा आप लोगों को, इसलिए आपको ये फ़र्क समझना पड़ेगा कहाँ पे क्या यूज करना है, किस तरीके से यूज करना है, सारी चीज़ें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस होंगी, ठीक है। देखो अब मैं कुछ कुछ चीज़ें जो कंफ्यूजिंग है वो मैं बता देता हूँ, आप खुद ही बता देना, मज़ा आएगा पढ़ने में भी। अंकल और आंटी, अच्छा हमारे हिंदी में इतनी क्लियरिटी है कि आप वर्ड से आपका पता लग जाएगा कि ये आपके पिताजी के बड़े भाई हैं छोटे भाई हैं, क्योंकि बड़े भाई को ताऊ जी बोलते हैं, छोटे भाई को चाचा चाची चाचा बोलते हैं, ठीक है। तो आपको उससे इसमें तो कोई वही पता नहीं लगता कि बड़ा भाई है छोटा भाई है, चलो भाई है इतना तो पता लगा। उसके बाद में मामा है या और कुछ है तो वो भी हिंदी में बड़ी, बड़ी क्लियरिटी है, लेकिन इंग्लिश में कभी अंकल का मतलब क्या क्या हो जाएगा तो हम हिंदी में लिखेंगे भाई। अंकल का मतलब चाचा भी हो गया आपका, ठीक है, और आपका ताऊ भी हो गए, और क्या आता है अंकल में, मामा भी आ जाएगा, ये आ गए। आंटी में आपकी चाची भी आ जाएगी। अब ऐसे चलते किसी को अंकल आंटी बना ले तो वो वाली बात नहीं, वो रिश्तेदारी होनी चाहिए। चाची लिख लेना है, छोटी छोटी बातें फिर क्वेश्चन गलत करवा देती है, मैं बता रहा हूँ, आपको लग रहा हो सर क्या पढ़ा रहे हैं, मामी, ठीक है। अब देखो मैं सिंपल सा एक हिंदी इंग्लिश में कंफ्यूजन दूर हो जाए इसके लिए मैं सिंपल सी एक बात बोल रहा हूँ। एक और भूल गए आप लोग, दो दो चीजें और भूल रहे हो। देखो आप बुआ भी इसी में आती है, बुआ होती है ना आपके पापा की जो सिस्टर होती है उसको आप बुआ बोलते हो। और और बोलो जो आपकी मम्मी की सिस्टर होती है मासी जो जिसको बोलते हो वो भी, उसको भी आप आंटी बोल सकते हो। तो ऊपर लिखो, अब हिंदी में कुछ गलत लिख दो तो है ना उसका वो मत करना कि सर को नहीं आ रहा है, मुझे बहुत टाइम हो गया हिंदी में लिखे हुए। तो ये अंकल और आंटी ये हो गए। अब इसके अलावा कुछ नहीं होगा, है कुछ इसके अलावा? अब देखो, अब छोड़ दो उसको, अब इतनी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। देखो मैं सिंपल सी बात आपको अंकल या आंटी बोलता हूं ना, तो इसका मतलब आपके मदर या फिर आपके फादर, इन दोनों की जनरेशन का ही कोई बंदा होगा। ये सारे बताओ इन्हीं के जनरेशन के हैं कि नहीं है, बताओ इन्हीं के जनरेशन के हैं ना सारे के सारे, इन्हीं के जनरेशन के हैं सारे के सारे, ठीक है। और या तो आपकी मम्मी के सिस्टर या ब्रदर होंगे ये, देखो सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ याद करने का, अगर या फिर आपके फादर के सिस्टर या ब्रदर होंगे ये। इसके अलावा कुछ दिखाई दे रहा है तो बता दो मुझे। देखो आपकी जो चाची होती है अरे तो इन भाई, इन सिस्टर ब्रदर्स की वाइफ और हस्बैंड भी आ जाएंगे उसके अंदर। आप बोलो, ये छोटी चीज लिखना भूल गया मैं। चाची है आपके पापा के भाई की वाइफ है, ताई है आपके पापा के भाई की वाइफ है, मामी है आपके मम्मी के भाई की वाइफ है, बुआ है आपके पापा की सिस्टर है, मासी है आपकी मम्मी की सिस्टर है। इसी तरीके से ये सारे रिलेशन हो गए। अच्छा मामी नहीं होती, क्यों नहीं होती मामी? अरे हाँ मैं समझ गया, दूसरी फैमिली में चले गए, लेकिन कहीं पे लिख देना तो ये समझ में आना चाहिए बस, और कुछ नहीं है, है ना। ठीक है, इतना बात समझ गए सारे लोग। चलो इसके बाद में एक भयंकर कंफ्यूजन और है भाई, इन लॉज में से पहले एक कंफ्यूजन और है, ग्रैंडफादर एंड ग्रैंडमदर। इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन कुछ नहीं है। ग्रैंडफादर मतलब आप आपके दादाजी भी हो सकते हैं और आपके नाना जी भी हो सकते हैं, ठीक है। और आपकी ग्रैंडमदर मतलब दादी जी भी हो सकती हैं, अब जो छोटी बड़ी मात्रा देख लेना भाई, और आपकी नानी जी भी हो सकती हैं, ठीक है। तो इसमें कोई कहे आपके मम्मी के माता पिता या फिर आपके पापा के माता पिता, ठीक है। लेकिन अब इसमें एक चीज़ हो जाती है, ये जो सारा मैंने पीछे और इधर का बताया ना, इसके अंदर ये जो कंफ्यूजन पैदा हो रहा है ये इसलिए हो रहा है कि कुछ लोग तो आपकी मदर की फैमिली के साइड से, कुछ लोग आपके फादर की फैमिली के साइड से, तो एक वर्ड यूज लेता है कभी-कभी एग्जामिनर, पेटर्नल मतलब पैतृक, ऐसे बोलेगा। मैटरनल को क्या बोलते हैं ना हिंदी में, जो भी बोलते हो आप देख लीजिएगा, ठीक है, गूगल पे सर्च कर लेना। पेटर्नल मतलब आपके पिताजी के साइड वाले सारे लोग, फादर की साइड वाले सारे लोग। मैटरनल मतलब आपकी मदर की साइड वाले सारे लोग। अगर आपको मैटरनल ग्रैंडफादर बोला है तो आपके मम्मी की साइड से कौन होता है, फैमिली की साइड से आपके नाना जी होते, तो मैटरनल ग्रैंडफादर का मतलब नाना, और पेटर्नल ग्रैंडफादर का मतलब दादा, और पैटर्नल मदर का मतलब दादी, और मैटरनल मदर का मतलब नानी। पीछे और आ जाओ, ठीक है, इनमें और बोल देगा तो, तो देख लेना कौन है, वैसे बोलता नहीं है इनके अंदर, अंकल आंटी ही बोलेगा उसमें। हाँ अभी और हैं कंफ्यूजिंग रिश्ते, बहुत बहुत कंफ्यूजिंग, ऐसे कंफ्यूजन इतनी देर जल्दी थोड़ी दूर हो जाएगा।
हाँ अब बोरिंग तो नहीं हो रहा ना, ये बताओ, सीधा क्वेश्चन तो नहीं चालू कर दूं? हाँ ठीक है, तो पहले क्या छोटी छोटी बातें सीख लेते हैं ताकि आगे दिक्कत ना आए। अब भाई और भी कंफ्यूजिंग वाली स्थिति आती है यहाँ पे, ये बहुत भी ज़्यादा भयानक कंफ्यूजन है। सिस्टर इन लो, चलो पहले और छोड़ो आप, इन लॉज, इन लॉज में जितने भी इन लॉज होते हैं ना, इन लॉज का मतलब क्या होता है भाई? इन लॉज का मतलब अपने यहाँ तो समझते हैं कि इन लॉज मतलब वही ए, वही इन लॉज का मतलब आप क्या समझते हो? को-, कोई बोले आपको मेरे इन लॉज हैं, मतलब सास या ससुर ही समझते हैं, है ना, वही समझते हैं। लेकिन इन लॉज में सारे रिश्ते होते हैं, ससुराल वाले सारे रिश्ते इन लॉज होते हैं, ठीक है, ससुराल वाले सारे रिश्ते इन लॉज में आते आ जाते हैं। जैसे आप बोलोगे मदर इन लॉ, एक बोलेगा फादर इन लॉ। भाई हिंदी में तो कोई कंफ्यूजन है ही नहीं ना, सास ससुर हिंदी में तो बताने की जरूरत ही नहीं है। देखो अगर कोई लड़का बोलेगा मदर इन लॉ, तो देखो इन लॉ का मतलब हस्बैंड या वाइफ की फैमिली पे जाना है, ठीक है। अगर कोई लड़का बोलेगा मदर इन लॉ, इसका मतलब उसकी वाइफ की माताजी यानी उसकी सास, ठीक है। आपको ऐसे समझना उसकी म-, म-, मतलब उसकी वाइफ की माताजी, क्योंकि आप डायग्राम में बनाओगे तो ऐसे मेरी सास को कैसे बनाऊं, ठीक है। ऐसे सोचो कि आप जो भी वाइफ है उसका उसकी माता, तो आपको वाइफ के ऊपर डंडी लगा के ऊपर उसकी माताजी बना देनी है, ठीक है, ब्लड ट्री बनाते टाइम पे। फादर इन लॉ कैसे सोचोगे? फादर इन लॉ आते हैं कि मतलब जो भी हस्बैंड या वाइफ होगी उसकी फैमिली में चला जाना है। तो अगर कोई लड़की बोलेगी तो उसके हस्बैंड के पिता, अगर कोई लड़का बोलेगा तो उसकी वाइफ का पिता। तो father in law mother in law समझ गए, मतलब इन लॉज का मतलब हस्बैंड और वाइफ जो भी कंडीशन हो एक दूसरे की फैमिली के अंदर जाना है, ठीक है। तो यहाँ तक तो एकदम ठीक है, लेकिन एक जगह इन लॉ में और कंफ्यूजन है, उसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं था ज़्यादा कुछ, यहाँ कंफ्यूजन एक पैदा हो जाता है, sister in law brother in law. अब इसमें जरूरी नहीं है कि आपके हस्बैंड या वाइफ की ही फैमिली में जाना पड़े। Sister in law brother in law में ये नहीं, आपके हस्बैंड वाइफ की फैमिली में तो होगा ही होगा ये रिश्ता, साथ में आपकी खुद की फैमिली में भी हो सकता है ये रिश्ता। कैसे सिस्टर इन लॉ मतलब सिस्टर इन लॉ वो हो गए, ये brother in law sister in law पहली बात तो है कि एक ही जनरेशन में आएंगे, एक ही जनरेशन में। दो चीजों का ध्यान में रखना है।
या तो आपके भाई या बहन के हस्बैंड वाइफ, वो सारे sister in law brother in law हैं, या फिर आपके वाइफ के भाई या बहन सारे brother in law sister in law हैं, ठीक है। जैसे सिस्टर इन लॉ मतलब अगर खुद के परिवार में देखेंगे तो आपके भाई या बहन के हस्बैंड और वाइफ सिस्टर इन लॉ हो जाएंगे, तो सिस्टर इन लॉ कौन होगी? ननद? नहीं नहीं, अगर लड़के के हिसाब से सोचे तो क्या हो जाएगी सिस्टर इन लॉ? उसके भाई की वाइफ मतलब उसकी भाभी हो जाएगी। लड़के के हिसाब से सोचेंगे पहले पूरा, तो लड़के की खुद की फैमिली में तो उसकी भाभी उसकी सिस्टर इन लॉ हो गई। अगर वो अपनी वाइफ की फैमिली में जाएगा तो उसकी जो भी साली होगी वो क्या हो जाएगी? अरे कहाँ लिख रहा हूँ मैं, <laughs> सिस्टर इन लॉ की बात कर रहे हैं, साली होगी वो क्या हो जाएगी? सिस्टर इन लॉ हो जाएगी। अगर लड़के के हिसाब से बात करूं तो उसका ब्रदर इन लॉ कौन होगा? ब्रदर इन लॉ सिर्फ उसका साला ही होगा, अपनी फैमिली में थोड़ी होगा ब्रदर इन लॉ, साला हो गया, ठीक है। चलो और भी कोई ब्रदर इन लॉ हो सकता है, ध्यान से सोचो लड़के का लिए। मैंने बोला अपने ही फैमिली के ब्रदर या सिस्टर्स के जो, जो भी खुद होंगे या उसके हस्बैंड वाइफ होंगे, तो अगर उसकी सिस्टर की शादी हो रखी है, ठीक है, तो उसके जो जीजा होंगे उसको भी वो ब्रदर इन लॉ बोल सकता है, ठीक है ना, वो हो गए। इसके अलावा आ जाओ, अब इतना साडू और इतना डिटेल में नहीं जाने, वो कभी आएगा तो हम देखेंगे। जनरली यही रिलेशन पूछता है। अगर किसी लड़की के हिसाब से सोचते हैं तो उसकी खुद की फैमिली में क्या होगी? उसकी खुद की फैमिली में उसकी जो भाभी होगी वो तो सिस्टर इन लॉ होगी होगी उसकी, उसके भाई की तो वो भाभी तो आ ही चुका है, ठीक है। उसके अलावा मान लो कोई लड़की की शादी हो रखी है तो उसके हस्बैंड के जो सिस्टर होगी वो भी उसकी क्या होगी? सिस्टर इन लॉ होगी, यानी कि ननंद। ननंद बोलते हैं ना किसी के भी हस्बैंड की सिस्टर को, ननंद हो गई तो वो भी सिस्टर इन लॉ होगी। और लड़की के हिसाब से और बताओ, लड़की के ससुराल के अंदर तो ननंद हो गई और लड़की के खुद के घर में भाभी हो गई, और कोई हो सकता है? और कोई नहीं होगा। लड़की के हिसाब से ब्रदर इन लॉ क्या होगा? जितने भी ए, उसके हस्बैंड के भाई होंगे वो सारे ब्रदर होंगे, ठीक है। तो ब्रदर इन लॉ होंगे तो भाई क्या बोलते हैं? देवर या जेठ। और कोई होगा ब्रदर इन लॉ? उसका जो ननंद का हस्बैंड होगा ना वो भी ब्रदर इन लॉ होगा, ठीक है। अगर लड़की के भाई की शादी हो रखी है तो उसका जीजा भी क्या होगा उसका, वो हो जाएगा, ठीक है। लड़की के केस में कोई साला नहीं आएगा, ठीक है, साला सिर्फ लड़के के केस में। तो ये चीज़ें समझ गए, ठीक है। हाँ, देवर की बीवी मतलब देवरानी जेठानी, वो तो इनका हस, जो लिखा है उसका हस्बैंड वाइफ तो सबका आ गया, ठीक है, तो आप एक बात समझ गए ना, सेम जनरेशन में होना चाहिए, सेम जनरेशन में, ठीक है, और अपना खुद का डायरेक्ट Blood Relation नहीं होना चाहिए इन लॉज में। जैसे भाभी के साथ आपका डायरेक्ट Blood Relation कभी भी नहीं होता है, साली के साथ में नहीं होता, ननंद के साथ में नहीं होता, साले के साथ में नहीं होता, जीजा के साथ में डायरेक्ट Blood Relation नहीं होना चाहिए और सेम जनरेशन में होना चाहिए, बस इतना सा सोचना है। तो उम्मीद करता हूँ खूनी रिश्तों का खेल थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा। लड़की की बहन का हस्बैंड, हाँ तो जीजा हो गया ना वो, उसका जीजा लिखा था पहले, ठीक है। चलो 80 कम हो गए स्टूडेंट, 20-30 चले गए, उन्हें खूनी खेल पसंद नहीं आया, कोई बात नहीं। अब हम जब भी ब्लड ट्री बनाएंगे, ठीक है, तो ब्लड ट्री हम पहली लाइन से बनाना स्टार्ट कर लेंगे। जैसे ऐसे ऐसे बनाते जा रहे हैं, ऐसे बना दिया, ऐसे बना दिया, ऐसे कुछ भी बना रहे हैं हम, ब्लड ट्री बना रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर उसके बाद में बीच में कड़ी टूट जाए, मतलब कोई ऐसी लाइन आ जाए जिसका आप ना तो यहाँ कहीं भी नहीं बना पा रहे, तो उसको अलग से बना दो, फिर दूसरा ब्लड ट्री बनाओ, फिर उनको कंबाइंड कर लेंगे कभी कभी। बाकी कोई स्पेशल बात नहीं है, ब्लड ट्री में जनरली चलेगा। तो हमारा पहला क्वेश्चन भाई, छोटे मोटे क्वेश्चन से दूर, कंफ्यूजन दूर करूंगा। ये आपने पहले पढ़ा भी होगा कहीं पर भी, अगर आपने पढ़ा होगा तो मैं काफ़ी बार करवाता हूँ ये प्रश्न। इसका आंसर क्या आएगा बताना मुझे। डिवोर्स हो जाए तो क्या करना है, फिर तो क्या करोगे, फिर जॉब का क्या करोगे, तो छोड़ देना Blood Relation पढ़ना, फिर तो 4-5 हज़ार में ही बढ़िया काम चल जाएगा, तो कहीं भी कमा सकते हो 4-5 हज़ार तो। चलो हाँ, तुम लोग इधर उधर कमेंट करते रहो बस, है ना, देख लेना भाई। किसी ने लिखा कि सारा काम वाइफ खराब करती है, सारा काम क्वेश्चन भी खराब कर सकता है, क्वेश्चन सही नहीं होगा तो वाइफ आएगी नहीं, और बता देता हूँ पहले ही, आजकल ऐसे मा-, माहौल चल रहा है ना। चलो, A is sister of B, A B की सिस्टर है तो बना दो भाई, A is sister of B, ऐसे बनाएंगे ना, ए बी की सिस्टर है। उसके बाद बोला C is brother of D, तो सी और डी का तो अभी कुछ अता पता ही नहीं है, है कुछ अता पता है इसके अंदर, लेकिन छोटा सा क्वेश्चन है तो इसमें बाद में बना लेंगे, तो अभी एक बार छोड़ दो उसको। If D is sister of A, D A की सिस्टर है तो डी को ए की सिस्टर बना दिया। बताओ ये सारे लोग अगर एक ही लाइन में जुड़े होंगे तो आप ये बोलोगे ना कि ये सारे भाई बहन हैं आपस के अंदर, तो ये तो सिंपल सी लॉजिक है। How is B related, एक लाइन हमने बीच में छोड़ा था, C is brother of D, C is brother of D, तो सी डी का भाई है, C is brother of D. How B related to D, इसके ऊपर आएंगे। पहले आप बताओ, अगर एक लाइन में ऐसे कुछ भी बना हुआ आप लोगों को दिखेगा, आपस में जुड़े हुए, कोई बीच में गोला वोला कुछ भी नहीं है, तो आप लोग सबको आपस में भाई बहन मानोगे कि नहीं मानोगे? सारे आपस में ही है, सारे मानोगे ना आपस में भाई बहन मानोगे सभी को, ठीक है। अब देखो एक कंफ्यूजन यहाँ पे होता है, how B is related to D, ठीक है, बी डी से किस प्रकार संबंधित है। अब एक इस क्वेश्चन को छोड़ के एक साइड में एक बात लिख रहा हूं, मान लो बी तो पिता है और डी बेटी है। अब आपको ऐसे लिख दिया बी डी से किस प्रकार संबंधित, तो कई लोगों को लगेगा यार सर बी का रिलेशन बताऊं पिता या डी का रिलेशन बताऊं डॉटर, क्या बताऊं, ये कई लोगों को कंफ्यूजन होता है। तो हमेशा language how B related to, किसका रिलेशन पूछ रहा है, how B, B का पूछ रहा है कि बी क्या लगता है भाई, बी डी से किस प्रकार संबंधित, तो आपको ये बताना कि बी क्या लगता है इस दूसरे वाले का, ठीक है। तो हमेशा इस तरह की लैंग्वेज में कंफ्यूजन नहीं हो रहा, कहीं पता चला बी का रिलेशन पूछा है डी का बता दिया, ऐसे मत कर देना। तो आपसे पूछा गया कि बी रिलेटेड टू डी, यानी बी क्या लगता है डी का, तो आपने देखा सर तो इसका तो जेंडर ही नहीं पता, तो कैसे बताऊंगा, लेकिन इतना पता है बी का या तो भाई होगा या बहन होगी, डी का या तो भाई होगा या बहन होगा, लेकिन जेंडर नहीं पता, कंफर्म नहीं पता। तो फिर ऑप्शन की ओर देखा, ऑप्शन में देखा भाई, तो मैंने बोला नहीं भाई तो कंफर्म मुझे पता ही नहीं है। फिर बोला भाई या बहन, या भाई या बहन में से एक कोई भी, हाँ बिल्कुल सही बात है, भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकता है, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, ये सारे गलत हो गए। अच्छा, कुछ लोग इसका जेंडर पता नहीं होगा तो फटाक से जाके जानकारी अधूरी पे टिक टिक लगा के आ जाएंगे, तो वो गलत हो जाएगा। अगर मान लो क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर टू नहीं होता और इसकी जगह मान लो पिता दिया होता, इसकी जगह मान लो फादर दिया होता, तब क्या करते आप? तब ऑप्शन नंबर फोर लगाते कि जानकारी अब अधूरी है। तब आप अभी भी इनमें से कोई नहीं लगाते, अभी आप लगाते जानकारी अधूरी है, इतना डीपली समझा रहा हूं ऑप्शन को भी, जानकारी अधूरी है अभी आप ये लगाते। लेकिन मान लो जानकारी अधूरी है कि जगह कुछ और आता है, माता लिख देता, तब जाके आप इनमें से कोई नहीं पे लगाते, ठीक है, तब जाके इनमें से कोई नहीं लगाते, समझ गए? इनमें से कोई नहीं का मतलब होता है कि जब सारे ऑप्शन में से कुछ नहीं, अब ये सब तो है नहीं, तो हमारे पास में जो रियल आंसर है वो ब्रदर और सिस्टर है, ठीक है। बहुत सिंपल से क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप सभी के सामने है, उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही आंसर देंगे, कोई भी एक सिंगल स्टूडेंट भी गलत नहीं करेगा इसको।
ऑप्शन तीन, वेरी गुड, बेटा या बेटी। देखते हैं, ये पहले इसीलिए करा रहा हूँ, ये इनमें से इसमें कई बार लोग गड़बड़ कराते हैं। छोटे क्वेश्चन की मदद से ये कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इधर और इनमें से कोई नहीं, कान डिटरमाइंड, इनमें क्या करोगे। M is sister of D, M is sister of D, क्या बोले फिर आगे? D is brother of K, D भाई है भाई के का, D is brother of K. F is mother of M, F is F is mother of M. अब पहले तो आप मुझे बताओ, इन जनरेशन के ऊपर एफ चली गई तो बताओ एफ इन सब की माता जी हो गई कि नहीं हो गई? क्योंकि देखो ये लाइन यहाँ कनेक्ट हो रही है, आगे सब ये सारे भाई बहन है, तो एफ डी की भी माता हो गई, के की भी माता हो गई। ये समझ गए सारे लोग, ये सबको समझते हो? क्योंकि बड़ा जब ब्लड ट्री बनाएंगे, जब आगे क्वेश्चन का लेवल इंक्रीज हो जाएगा तो ये सारी चीजें समझनी पड़ेगी आप लोगों को। आगे चलो, how K related to F, K का एफ से क्या संबंध है, के क्या लगता है एफ का, ये बताना है कि ये क्या है एफ का। सर इसका तो जेंडर ही नहीं पता, लेकिन एफ तो माता है, तो उसका या तो बेटा होगा या बेटी होगी। देखा फिर ऑप्शन में तो मुझे दिया गया था बेटा या बेटी, तो मैं यही लगाऊंगा। नहीं दिया गया होता तो दूसरे ऑप्शन पे जाता, जैसे कि हमने पीछे क्वेश्चन में देखा था। करो भाई करो करो, ए, दो तीन क्वेश्चन कराऊंगा ऐसे, ज्यादा नहीं, बस लास्ट होगा इस टाइप का कोई क्वेश्चन। देखो भाई क्या बोल रहा है, B is brother of D, तो B is brother of D, ठीक है, है ना। B is brother of D, D is sister of E, D is sister of E, D sister है किसकी, ई की। E is brother of F, E brother है भाई एफ का। फिर बोला how F related to B, F का बी से क्या रिलेशन है। ऑप्शन देखा भाई, भाई या बहन हो सकता है, तो यही ऑप्शन है। सेम सा क्वेश्चन है। चलो थोड़ा सा क्वेश्चन में अलग टाइप का लेते हैं, इसमें क्या होगा आंसर। बस ऐसा लास्ट क्वेश्चन है ये, डिप्रेशन में नहीं आना है ज़्यादा, कि ऐसे ही ऐसे तो नहीं करेंगे सारे क्वेश्चन हम, और भी करेंगे, एग्जाम में आए हुए भी करेंगे। ऑप्शन फोर, वेरी गुड। इसने बोला एम डी की बहन है, तो एम बहन है डी की। उसके बाद में आर डी का भाई है, आर जो है वो डी का भाई है। एफ एम की, एफ एम का पिता है, एफ एम का पिता है।
और टी आर की माता है, टी आर की माता है। अब ध्यान से सुन लेना भाई, इस क्वेश्चन में आंसर जो भी आया ठीक है। ये तीनों आपस में भाई बहन है कि नहीं है? अब एम का पिता एफ हो गया, आर की माता टी हो गई, इनके बीच में कोई, अब इस जनरेशन से ऊपर की जनरेशन में हम चले गए हैं, तो बताओ ये दोनों कपल होंगे कि नहीं होंगे, हस्बैंड वाइफ होंगे कि नहीं होंगे? क्योंकि ये इसका पिता है, इसकी माता, तो तीनों तो भाई बहन है ना, इनके माता पिता होंगे। तो ये बात आपको पता लगनी चाहिए भाई कि ये क्या होंगे आपस में, कपल होंगे। तो इन दोनों को आपस में मिला देना है ऊपर। तो ये आपको जब आगे क्वेश्चन में जब काम में आएगा तब ठीक है। डी का टी से क्या संबंध है, बोला गया डी टी का क्या लगता है, तो डी तो बेटा है बेटी है, तो बेटा है बेटी तो दिया नहीं मुझे, तो आंकड़े अधूरे आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है। ये वाला ऊपर वाली लाइन में ये मैंने बताया, समझ में आ गया ना, ये दोनों हस्बैंड वाइफ होंगे। छोटे छोटे डायग्राम से बड़े में पूछना है, पीओ में भी आएगा भाई, इतना आसान थोड़ी है Blood Relation, ये तो मैं आसान क्वेश्चन करवा रहा हूँ अभी। अभी धीरे धीरे बेस बनाते हुए चलेंगे आगे। ऐसे पहले बार में अगर पैराग्राफ वाला क्वेश्चन देता तो कुछ भी नहीं समझ में आता, ऐसा क्वेश्चन अपने नहीं आता है। ये, ये एक क्वेश्चन है, ठीक है, करो इसको। देखो, Ajay is brother of Vijay, तो अजय भाई है भाई विजय का, है ना। उसके बाद में Mili is sister of Ajay, Mili sister है अजय की, तो आगे बना दूं चाहे इधर बनाऊं या इधर बनाऊं, एक ही तो बात है, ये तो सारे भाई बहन ही होंगे। तो अब इतना तो समझना सीखना पड़ेगा आप लोगों को। मिली इज द, तो वो मिली को मैं पूरा लिख रहा हूँ, क्यों लिखा, क्योंकि आगे मुझे दिख गया, देखो मेहुल भी आ रहा है, तो एम एम लिख दूंगा तो कंफ्यूजन हो जाएगा, तो आगे जाके लिख देना पूरा अगर अभी नहीं, ठीक है। तो Mili is sister of Ajay, Ajay की सिस्टर हो गई। Sanjay is the brother of Rahul. अभी देखो संजय और राहुल का कुछ पता है अभी आप लोगों को? नहीं पता, तो अभी तक तो ये लाइन हमें एक बार छोड़ दो, छोटा क्वेश्चन तो छोड़ दो, बड़े क्वेश्चन मत छोड़ना, बड़े क्वेश्चन में साइड में बना देना। जैसे बड़ा क्वेश्चन होता तो मैं क्या करता, Sanjay is brother of Rahul, तो संजय भाई है राहुल का, तो मैं इसे साइड में बना देता इसको। Mehul is the daughter of Vijay, Mehul daughter की Mehul is the daughter of Vijay, तो विजय की डॉटर कौन है? मेहुल है। Who is Sanjay uncle. अब आपके पास दो डायग्राम बन गए, क्या इन दोनों डायग्राम में कोई रिलेशन बन सकता है? छोटा क्वेश्चन लेकिन कंफ्यूजिंग क्वेश्चन। इन दोनों डायग्राम में कोई रिलेशन नहीं बन सकता आपस के अंदर, तो ये दोनों डायग्राम अलग अलग ही रहेंगे। आप कहीं बैठ के ये मैं सोचने लग जाना एग्जाम में, यार क्या करूं, ये अलग है, इसका क्या करूं, ऐसे नहीं सोचना है, अलग अलग है तो है, नहीं बन रहा तो नहीं बन रहा एक साथ में। आगे बढ़े। Who is Sanjay uncle, Sanjay का अंकल कौन है? अब संजय के बारे में एक ही पता है कि ये इसके साथ कोई रिलेशन है इसका, बाकी तो संजय का कुछ पता पता ही नहीं है। इसका मतलब दी गई सूचना अधूरी है, डाटा इज इनएडिक्वेट, ऐसे आंसर भी आते हैं, ठीक है।
अब बनाओ इसका ब्लड, देखो छोटे छोटे ब्लड ट्री से स्टार्ट करेंगे तभी जाके बड़े ब्लड ट्री आप आसानी से और अच्छे से बना पाएंगे। क्वेश्चन का लेवल एकदम अच्छे से लेके जाएंगे, तभी मैंने पहली क्लास में लास्ट तक के सारे क्वेश्चन दिखा दिए थे आपको कि कैसे कैसे क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। सर आपके कॉन्सेप्ट को कैच कर रखा है तो कैच कर रखा है तो क्वेश्चन सही हो जाएंगे। छोटे छोटे आप हमेशा एक जीवन में एक बात सीख लेना, किसी भी चीज़ को सीखना, कितनी भी डिफिकल्ट चीज़ को सीखना चाहते हो, थोड़ा थोड़ा एकदम धीरे धीरे करके सीखो उसको, फिर उसको एक साथ फास्ट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सीखते टाइम उसको आराम आराम से बिना कंफ्यूजन के सीखते रहो, आराम से पूरी चीज़ आ जाएगी, कोई दिक्कत ही नहीं होगी। किसी भी चीज़ को आराम से सीखने से एक्सीडेंट नहीं होता है और गलतियां नहीं होती हैं। एक छोटी सी बात बताता हूँ आपको, मेरा एक दोस्त है अभी, डॉक्टर है वो, उसने गाड़ी ली थी अभी नई नई, तो मैंने उसको सलाह दी थी कि तू ऐसा करना, चार पाँच महीने, तीन तीन महीने एटलीस्ट ट्रेनिंग व्रेनिंग ले रहा था वो, ट्रेनिंग ले ली थी उसने बीस पच्चीस दिन। मैंने बोला था कि तू पहले धीरे धीरे कभी थोड़ी दूर जाना, फिर अगले दिन फिर से दस बीस किलोमीटर चलाना, खाली रोड पे चलाना। नहीं, हमें तो बीस दिन में पूरी सीखनी है। बीस दिन में भाई साहब रोज़ रोज़ पचास साठ पचास साठ किलोमीटर चलाई उसने, ड्राइवर को साथ में लेकर, उसको लगने लगा मुझे आ गई, ठीक है। बीस दिन के बाद में पाँच छः दिन ही नहीं निकले थे, एकदम नई गाड़ी के पीछे का जो पोर्शन है ना वो सारा अंदर, पीछे पता नहीं क्या कर रहा था, बैग ले दीवार में ऐसी मारी, शुक्र है कि मतलब उसके नहीं मारी, किसी इंसान के नहीं मारी, टूट गया पूरा का पूरा। तो ये होती है जल्दबाजी की सिचुएशन होती है। अगर वो मेरी सलाह मानता कि भाई दो तीन महीने धीरे धीरे करके सीख, छोटी छोटी चीज़ों को क्लियर कर, तो नहीं होता, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होती। लेकिन भाई साहब को जल्दी थी थोड़ी सी, तो जल्दी में तो गलती होती ही है, है ना। हाँ, वो कोर्ट वोर्ट तो नहीं पहुंचा, लेकिन उसका नुकसान बहुत ज़्यादा हो गया। अब मैं मेरी भी बात बताता हूँ, जब मैं गाड़ी लेके आया पहली बार तो सबने बोला कि नहीं नई नहीं लानी चाहिए, पहले पुरानी लेके आओ, उसको तोड़ फोड़ के सीखो। मैंने बोला नहीं, हम तो नहीं लेके आएंगे। जिस दिन लेके आए थे तब तक ये भी नहीं पता था स्टीयरिंग ऐसे बैठ के ऐसे घुमाते हैं क्या, कुछ नहीं पता था, ठीक है। तो उसके बाद में हमने, लेकिन मैंने क्या किया, ये दो तीन महीने चार महीने धीरे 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 सीखी, तो आज तक मेरे से कभी ऐसी गलती नहीं हुई, क्योंकि धीरे धीरे प्रोसेस में सीखा। अगर मैं भी ये कर लेता नहीं पंद्रह दिन के अंदर ही चला दूंगा बस कहीं पर भी, तो कहीं ना कहीं पे मिस्टेक हो जाती, ठीक है ना, कहीं ना कहीं पे मिस्टेक हो जाती। लेकिन आराम आराम से सीखोगे तो किसी भी चीज़ से सीखो, कोई भी चीज़ सीखो, चाहे वो Blood Relation हो, चाहे Reasoning हो, मैथ्स हो, चाहे जीवन की कोई भी चीज़ हो, वो धीरे धीरे करके सीखनी आती है। एक एग्जाम्पल और दे देता हूँ आप लोगों को। ये ऑफिस में जितना भी लाइव क्लास आपकी तक पहुँच रही है, जो लाइटिंग लगी हुई है, जो कैमरा लगा हुआ है, जिससे डाटा जा रहा है, यहाँ पे मैंने मैंने कभी किसी एक्सपर्ट को हायर ही नहीं किया, कभी आज तक किसी भी चीज़ के एक्सपर्ट को हायर नहीं किया मैंने। पहले मैंने सीखा, मुझे बहुत समय लगा, धीरे धीरे समय लगा मुझे। कई बार ऐसा होता था कोई इंस्ट्रूमेंट चाहिए नहीं होता था, वो भी मंगा लेता था, फिर वो वेस्ट होता था, ठीक है। कभी किसी एक्सपर्ट को खुद से सीखा, फिर क्या किया, किसी एक बंदे को हायर कर लिया, उसको दस दिन में सिखा दिया, फिर वो कर लेता है, ठीक है। मैंने कभी किसी एक्सपर्ट को खुद से भी सीख सकते हो आप, जो चीज़ आपने कभी सोची नहीं वो भी सीख सकते हो आप, ठीक है ना, वो चीज़ आप खुद से सीख सकते हो, लेकिन धीरे धीरे करके। अगर आप ऐसे छोटे छोटे ब्लड डायग्राम से बड़े क्वेश्चन में पहुंचोगे ना, खुद भी सीख सकते हो, आपको क्लास में भी आने की जरूरत नहीं है। लेकिन आप क्या करते हो, सीधा ही उठाया, हाँ मेंस में क्वेश्चन आया था, हम तो मेंस का निकालेंगे, तो वही फिर डिमोटिवेशन हो जाता है। चलो आ जाओ क्वेश्चन पे। ए बी की बहन है, A is sister of B, A is sister of B, B is the son of C, B son है किसका, सी का, तो सी ऊपर आएगा, ठीक है। And E is the daughter of D, E जो है डी की डॉटर है। बताओ ई और डी का भी आता पता है यहाँ पे कुछ नहीं पता है, तो आप ऐसे भी बना सकते हो, E is daughter of D, तो आप डी को यहाँ बना लिया और ई को डॉटर यहाँ पे बना दिया, तो ये अलग से आपने दूसरा डायग्राम बना दिया। आगे एंड सिस्टर ऑफ ए, आपको मैंने बताया एंड हमेशा किसके लिए आता है, फर्स्ट पर्सन के लिए आता है, तो ये एंड इसके लिए है। तो E is the daughter of D and sister of A, तो किसके लिए बोल रहा है ये, ई के लिए बोल रहा है। ई ए की सिस्टर है, तो ए की सिस्टर है तो यहाँ भी बना सकता हूँ मैं, क्योंकि ये तो भाई बनी है, तो ए को यहाँ पे सिस्टर बना दिया। एक सेकंड, ई आएगा ना, ई ए की क्या है, सिस्टर है। व्हाट, अब देखो इन दो अलग अलग डायग्राम बन गए, क्या इनको कंबाइन कर सकते हो आप? देखो ई यहाँ पे है तो बिल्कुल कर सकता हूँ, ये डी हो गया, ठीक है, ये लो। क्या आपको सी और डी का जेंडर पता है? नहीं पता है, लेकिन आपको ये तो पता है ना ये कपल हो गए, ये नीचे भाई बहन है और ये ऊपर माता पिता में से कुछ होंगे, तो कपल तो होगा, ये नहीं पता कौन सा कि किसका क्या होगा, हमें नहीं पता। What is D to C, D C का क्या है? अब आपको डी का जेंडर नहीं पता होगा, हस्बैंड या वाइफ में से कोई चीज, लेकिन नहीं पता, तो इसलिए डाटा इनएडिक्वेट आप आंसर लगाओगे। लेकिन अगर आपको कहीं पैसे देता वाइफ और हस्बैंड, तो क्या करते, ये लगाते कि नहीं लगाते फिर? ठीक है, चलो ये देखो छोटे छोटे कंफ्यूजिंग चीजें करा रहा हूँ आप, मैं बड़े Blood Relation के डायग्राम भी कराऊंगा, लेकिन आज नहीं कराऊंगा। क्वेश्चन मैंने इस पीडीएफ में डाल दिया, आप पढ़ के आना कल, तब कराऊंगा, लेकिन अभी ये जो कुछ क्वेश्चन है ये तो करते हैं।
बहुत मतलब इतना बकवास क्वेश्चन है ये, लेकिन कई बार इस, इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग, इसलिए करवाता हूँ मैं सारी चीज़ें। देखो इसने बोला ए बी की माँ है, बना दो भाई, A is mother of B, B is father of C, B father है भाई किसका, सी का, बी इज फादर, अच्छा एक सेकंड एक सेकंड ऐसे नहीं लिखना है, A is mother of B, फिर थोड़ा उल्टा लिखा हुआ है B is father C, B के पिता सी, तो बी के पिता सी मतलब उसके माता के हस्बैंड ही होंगे भाई, तो ये कपल होगा, बी के पिता सी बोला है तो ये तो माता हो है, ठीक है। हैज थ्री चिल्ड्रंस, उसके तीन बच्चे हैं, तो इसका मतलब इन, इस कपल के तीन बच्चे होंगे, पिता के हो चाहे एक तो बी है, दो और होंगे, हमें नहीं पता कौन है। आगे क्या बोला गया, based on these information state which of the following statement is definitely. देखो ये आपको ये पता है ए और सी एक कपल है, उनका एक बेटा है बेटी पता नहीं, बी है और उनके दो बेटे बेटी हो रहे हैं, हमें नहीं पता कि कौन है, बेटा है या बेटी है। सॉरी हिचकी आने लग जाती है यार दो बजे बाद। सी की तीन पुत्रियां हैं, बताओ सी के तीन पुत्रियां हैं, आपको पता है कंफर्म? नहीं पता, हो भी सकती है नहीं, लेकिन कंफर्म नहीं पता। तीन पुत्र है नहीं पता। बी एक लड़का है ये भी नहीं पता। बी की दो बहनें ये भी नहीं पता, तो इनमें से कोई नहीं। अच्छा यहां पे अगर ऐसे लिखा होता ए की तीन संतानें हैं, संतानें मतलब चिल्ड्रन से, तो क्या सही हो जाता? वो हो जाता ना, तीन संतान ये कंफर्म है, लेकिन ये नहीं पता कि ब्रदर है सिस्टर है मेल है फीमेल है, है ना। ठीक है, ये डाटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन है, यहाँ नहीं कराऊंगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में करा देता हूँ। डी जे का पुत्र है, D is son of J, D पुत्र है भाई तो पुत्र है तो बना दो पुत्र। Who is son of F, D is the son of J. अब बोला who is son of F, who हमेशा किसके लिए आता है, ध्यान रखना, एंड फर्स्ट पर्सन के लिए, हु सेकंड पर्सन के लिए। तो सेकंड पर्सन कौन है, जे के लिए आया है, J is son of F, तो ये जो जे है वो एफ का सन है, तो कोई दिक्कत नहीं है हमें, ठीक है। उसके ऊपर की पीढ़ी बना दी। P is the daughter of R, P R की डॉटर है। अब हमें ना तो पी का पता ना आर का पता, तो इधर बनाओ, आर की डॉटर कौन है, पी है, तो साइड में बना दिया। If N is the sister of P, if N is the sister of P, N sister है पी की, एंड डॉटर ऑफ जे, और जे की डॉटर है, तो जे की डॉटर मतलब ये डी तो भाई है, तो जे की डॉटर मतलब किसके बारे में बोल रहा है, एन के बारे में, एन डॉटर है। यहाँ आएगी कि नहीं आएगी बताओ एन, एन यहाँ भी आएगा ना, बोला गया है दो relation, if N is the sister of P तो यहाँ बना दिया N daughter of J, J की डॉटर है, जे की देखो जे का एक तो बेटा पहले से ही है तो इसकी बहन हो जाएगी, ठीक है। What is J relation with R, देखो अब एक बार काम करना पड़ेगा आपको, इन दोनों को कंबाइन करना पड़ेगा। इन ये दोनों कंबाइंड कहाँ से होंगे, एन से होंगे, तो एन से रिलेशन करते हुए पी तो यहाँ पे है और आर यहाँ पे है। अब मुझे बताओ ये दोनों एक पीढ़ी में आ गए कि नहीं आ गए? ये तीनों भाई बहन है, ये इनका पिता है और ये इनकी भी सं, इसकी भी संतान है आर के, तो ये माता हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी बताओ? ये कपल होगा कि नहीं होगा? अंडरस्टूड सी बात है, है ना? कपल होगा कि नहीं होगा बताओ? ठीक है, हो गया। तो फिर पूछा गया what is J's relationship with R, J क्या लगता है आर का? तो देखो हस्बैंड है कि नहीं है बताओ? पति लगता है जे, हस्बैंड है ना। ये क्या हो रहा है भाई, तीर कैसे आ गया है? हम्म, ठीक है, तो हस्बैंड हो गया, तो आपका जो आंसर हो जाएगा पति हो जाएगा। लेकिन दो डायग्राम को कैसे कंबाइंड करना है, उसके बाद में रिलेशन कैसे डिफाइन करना है, छोटे से डायग्राम से आपको समझ में आना चाहिए। अब देखो एग्जाम में क्या होता है, एग्जाम में होता है ऐसा प्रश्न। ऐसे प्रश्न का मतलब है, अभी इसको और जूम करूंगा, चिंता मत करो। एक उधर हिंदी में दिया, इधर इंग्लिश में दिया, एक क्वेश्चन दे दिया, थोड़ा सा बड़ा हो या छोटा हो, मीडियम साइज भी हो सकता है, उसके ऊपर एग्जाम में बेस्ट दो तीन क्वेश्चन तो आज तक आज भी पूछता है, पहले पांच क्वेश्चन ही पूछ लेता था। तो एक पैराग्राफ दे दिया, उसका रिलेशन डिफाइन करो, फिर चार पांच क्वेश्चन के या तीन क्वेश्चन मिनिमम के आंसर देने होते हैं आप लोगों को, ठीक है। तो एक ही डायग्राम होता है, उसी से आंसर करने होते हैं। तो और जूम कर दूं तो पहले डायग्राम बनाने के लिए आपके सामने ये रहा क्वेश्चन। चलो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, P is father of R, P father है भाई आर का, P is father of R, but R is not his son. Sir ये क्या चक्कर है, पी फादर है पर सन नहीं है, तो नहीं होगा भाई, डॉटर होगी तो डॉटर हो गया ना, इसका सन नहीं है इसका मतलब ये हो गया डॉटर हो गया, है ना, ठीक है। तो ये एक छोटी सी लाइन ध्यान रखना कभी भी ऐसे। T is daughter of R, T R की डॉटर है तो बना देंगे टी आर की डॉटर है। U is the wife of P, U wife है पी की, यू जो है वो वाइफ है पी की।
उसके बाद में क्या रहा है, Q is the brother of R, ठीक है, क्यू आर का भाई है, बना दो भाई। S is the son of Q, S Q का सन है, एस क्यू का सन है। आप ध्यान रखना, कहीं ये मत सोचने लग जाना यार टी और एस है और ये ऊपर आ रहे हैं तो हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे, नहीं, ये दोनों आपस में भाई बहन है क्या? पता है आपको ये दोनों भाई बहन है? नहीं है, इनके बीच में, इनके बीच में पहले से लाइन आ रही है देखो, तो ये हस्बैंड वाइफ नहीं है, ये भाई बहन है पहले से, समझ गए ना। आर कैसे, कहाँ पे आर कैसे बोला ना, क्वेश्चन है T is the daughter of R, तो टी डॉटर है आर की। U is the wife of P, U wife है पी की। Q is the brother of R, Q R का ब्रदर है, ठीक है। S is the son of Q, S Q का सन है। V is the wife of Q, ठीक है, वी वाइफ है क्यू की, तो ये पूरा एक अलग कपल हो गया। W is the father of V, W V का फादर है, तो डब्ल्यू ऐसा फादर है वी का। अब आप तो मुझे ये बता दो, ये डायग्राम किस किस को समझ में आ गया? बहुत ही इनिशियल स्टेज का डायग्राम है यार ये, बहुत ही इनिशियल स्टेज का डायग्राम है ये। इससे बहुत अच्छे अच्छे बहुत बड़े बड़े डायग्राम बनेंगे आगे चल के, लेकिन यही नहीं समझ में आया तो वहां तक तो पहुंच ही नहीं पाएंगे। किसको नहीं समझ में आया? ये क्या बोल रहे हैं एक स्टूडेंट यहाँ पे, उनका सुनने दो, बहुत बड़ा कमेंट किया है, नहीं सुनेंगे तो नाइंसाफ़ी हो जाएगी। सर हमसे क्वेश्चन पहले भी बन रहे थे, लेकिन आपसे अच्छा स्पीड इंप्रूव हो रही है, चलो अच्छी बात है। फिर आलोक बोल रहे थे, मैंने सोचा कुछ क्वेश्चन पूछा है। तो डायग्राम सभी का बन चुका है। अब आ जाओ पहले क्वेश्चन के ऊपर। क्या बोल रहे हैं पहले क्वेश्चन? एस की दादी कौन है भाई? Who is the grandmother of S? आप बोलो सर ग्रैंड मदर देखनी है तो दादा देखो, जो अवेलेबल है क्वेश्चन में वो देखो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो एस की ग्रैंड मदर मतलब एस के दो जनरेशन ऊपर जाना है, तो एस की जन, दो जनरेशन ऊपर गए तो यहाँ गए। तो बताओ मुझे फीमेल में कौन है दो जनरेशन ऊपर में? यू ही है, तो यू ही करना पड़ता। अगर यहाँ पे मान लो ग्रैंड फादर बोल देता तो, और मान लो उधर भी ग्रैंड फादर ही, हिंदी में ग्रैंड फादर लिख देता तो, तो ग्रैंड फादर हो जाते पी और डब्ल्यू में से कोई भी हो सकता था, क्योंकि इसका एस का क्या है, ये जो पी है ये तो दादा है और डब्ल्यू क्या है, नाना है। नाना है कि नहीं है? देखो एस के पिताजी क्यू और क्यू की, क्यू के पिताजी पी है ना, ठीक है। और इधर देखो एस की माताजी वी और वी के पिताजी डब्ल्यू, तो इसके नाना भी अवेलेबल हैं और दादा भी अवेलेबल है क्वेश्चन में, तब कंफ्यूजन हो जाता है। लेकिन मदर में कोई कंफ्यूजन नहीं है, ग्रैंड मदर में ग्रैंड मदर एक ही है यू, तो वो ऑलरेडी अवेलेबल है, ठीक है। तो you answer हो गया है, इसमें तो साफ साफ लिखा ही हुआ है दादी।
उसके बाद में पूछा गया है who is the son of U, U का सन कौन है भाई, देख लो यू का सन कौन है, एक ही है क्यू, क्यू ही है ना, आर का भाई है, ये कपल है, आर का भाई है तो क्यू है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा Q. Who is the father in law of Q, अब ध्यान से देखना है, father in law of Q को पहचानना है, तो father in law of Q पे जाना है तो क्यू ये रहा, तो फादर इन लॉ होने के लिए पहले तो उसकी शादी होना बहुत जरूरी है, तो क्यू की तो देखो शादी हो रखी है। अब क्यू की हस्बैंड या वाइफ, तो क्यू की हस्बैंड या वाइफ, तो क्यू तो फीमेल है तो उसकी वाइफ है वी, इसके पिता फादर इन लॉ मतलब इसके पिता है नहीं डब्ल्यू, ऐसे देखना है, ठीक है। Who is the sister in law of R, अब सिस्टर इन लॉ ऑफ आर देखना है तो देखो आर में जाओ, देखो सिस्टर इन लॉ देखने का सिंपल सा लॉजिक है, who is the sister in law for R, R को अपनी ही जनरेशन में कोई फीमेल देखना है तो इस क्वेश्चन में तो है ही वी, देखो और तो कोई है ही नहीं। दूसरा ये देखना है सिस्टर इन लॉ का मतलब अपना Blood Relation नहीं होना चाहिए, तो क्या वी के साथ इसका खुद का Blood Relation है भाई, ये तो इसके भाई की वाइफ है ना, भाभी हो गई इसके एक तरह की, तो सिस्टर इन लॉ कौन है, वी है। तो ये देखने का तरीका होता है, वी है। फिर क्या पूछा गया है, who is the cousin of T, cousin कैसे देखोगे भाई, कजन मतलब अपनी जनरेशन का होना चाहिए लेकिन अपना खुद का भाई बहन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो टी का कजन कौन है, टी का कजन देखा, टी की जनरेशन में तो बंदा ही एक बचा हुआ है एस, ठीक है, तो वो खुद का बेटा या बेटी है क्या, आर का बेटा है, टी का, टी का खुद का भाई है क्या, नहीं है, खुद तो उसके माता कौन है, आर है, तो इसका मतलब एस हो गया, तो लास्ट आंसर हो गया आपका एस, ठीक है। इसी तरीके का एक क्वेश्चन और है जो कि मैं चाहता हूं आप खुद करके लेके आए। इसमें है ना, ये मत करना भाई अभी आप, इसमें करेक्शन है थोड़ा सा, मैं कल कराऊंगा करेक्शन इसमें, ठीक है। इसके बाद में ये कोडेड आ जाएगा, आप ये मत मानना कि कोडेड में, कोडेड में थोड़ा पहले करूंगा, ठीक है, और उसके बाद में इसके और भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन करेंगे हम लोग। ये देखो ये प्रश्न सारे करेंगे हम लोग, ठीक है। आगे जाके ये पैराग्राफ वाले प्रश्न भी करेंगे, कहाँ गए पैराग्राफ वाले, हाँ पैराग्राफ वाले क्वेश्चन भी करेंगे, तो सारे टाइप के क्वेश्चन हो जाएंगे, आप उसकी चिंता ना करिएगा, ठीक है ना। तो फिलहाल के लिए आज के लिए इतना ही था। तो Blood Relation हम लोग पढ़ रहे थे, थोड़ा सा अगर मैं रिवाइज करवाऊँ तो कुछ चीज़ें मैंने बताई थी, फीमेल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, मेल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, जनरेशन्स ऊपर नीचे कैसे होती हैं। उसके बाद में हमने कुछ स्टेटमेंट्स देखे थे, उनके डायग्राम बनाने सीखते सीखे थे। उसके बाद में कुछ कंफ्यूजिंग जो रिश्ते होते हैं हमारे वो हमने सीखे थे।
उसके बारे इन लॉज के बारे में सीखा था, ब्लड ट्री बनाना सीखा था, उसके बाद में कुछ क्वेश्चंस किए थे छोटे छोटे, और लास्ट क्वेश्चन कौन सा था भाई? हम्म, लास्ट क्वेश्चन हमारा कल की क्लास में डिस्कशन का ये था, ठीक है, यही था ना, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने लास्ट में पढ़ा है, लास्ट क्लास के अंदर। अब इससे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सर आप कहाँ से हो? मैं राजस्थान से हूँ। क्या मुझे पकड़ना है आप सभी लोगों को कि पता नहीं ये इंसान कहाँ से है, ठीक है। अ, ये वाला जो प्रश्न है इसको एक बार हम लोग छोड़ देंगे, कल भी मैंने छुटा दिया था, इसको छोड़ दो एक बार, ठीक है। तो अभी जो नॉर्मल Blood Relation के क्वेश्चन है वो सभी हो गए हैं, आगे और करेंगे, अभी आगे अभी और भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन और करेंगे। ऐसे Blood Relation खत्म नहीं हुआ है, आप सोचोगे कहीं सिंपल क्वेश्चन पे खत्म कर दिया सर ने, नहीं, अभी और करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं सिंपल क्वेश्चंस के ऊपर ज़्यादा, अ, कम, ज़्यादा कन्फ्यूजिंग में चले जाएंगे तो कोडेड वाला समझ में नहीं आएगा। तो अभी मैं आप लोगों को कोडेड वाले पे लेके आ रहा हूँ सीधा का सीधा एक बार, उसके बाद में सिंपल वाले कुछ क्वेश्चंस की एक क्लास और करेंगे हम लोग। तो कोडेड Blood Relation आप सभी को अच्छे से क्वेश्चंस दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा सा छोटा और कर देता हूँ, दिखाई दे रहा है सभी को अच्छे से, थोड़ा रंगीन रंगीन। हाँ, कोडेड इनइक्वालिटी भी कराएंगे, चिंता क्यों कर रहे हो, कोडेड डायरेक्शन भी होता है, सब कुछ कोडेड होता है, लेकिन Blood Relation कोडेड कर लेते हैं पहले। यहाँ पे जिसको जहाँ पे कराना जरूरी होगा वहाँ पे करा दूंगा मैं। इसमें हिंदी में नहीं लिखा हुआ है तो मैं बता दूंगा हिंदी में क्या है, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है हिंदी में। जब भी कोडेड Blood Relation होता है ना तो हर एक चीज़ को अगर आप डिकोड करेंगे तो क्या लगेगा, ज़्यादा टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। अगर हर चीज़ को आप लोग डिकोड करने में लग गए तो, तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। लेकिन, लेकिन अगर समय आप बचाना चाहते हैं तो आपको दो तीन टेक्निक्स के ऊपर काम करना पड़ेगा। वो टेक्निक्स क्या-क्या हैं ध्यान से देखिएगा। पहला, आप लोगों को जेंडर पे ध्यान देना है, ठीक है। दूसरा, आप लोगों को जनरेशन गैप पे ध्यान देना है। तीसरा पॉइंट आप लोगों को ध्यान देना है डायरेक्ट इंफॉर्मेशन। क्या है तीनों पॉइंट एक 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 कर करके समझाऊंगा मैं आप लोगों को। डायरेक्ट इंफॉर्मेशन, ऐसे करके तीन चीजों पे आप सभी लोगों को ध्यान देना है। जेंडर मतलब मान लो आपको किसी ने पूछा है कि इसकी मदर कौन है, किसी की भी मदर के बारे में पूछ लिया, मदर इन लॉ के बारे में पूछ लिया, या फिर सिस्टर के बारे में पूछ लिया, तो उन सभी का जेंडर क्या होगा, फीमेल होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि वो जेंडर कंफर्म फीमेल है। मान लो पांच ऑप्शन में से चार आपको मेल के ऑप्शन दिए हुए हैं और एक ऑप्शन फीमेल का दिया हुआ है, तो सीधा सीधा वही आंसर हो जाएगा। सीधा सीधा क्या हो जाएगा, वही आप लोगों का आंसर हो जाएगा। इसलिए एक तो आपको जेंडर के ऊपर देखना है। एक मान लो आपको ये पूछ लिया गया कि ए की माँ कौन है, क्या पूछा है, हु इज एज मदर। तो ए में और ए की माँ में कितने जनरेशन का गैप होगा, सिर्फ एक जनरेशन का गैप होगा ना। तो आपको वो एक जनरेशन का गैप देखना है कि एक जनरेशन का गैप किस जगह पे है, तो वो एक जनरेशन का गैप हमें यहाँ पे देखना है। तो जनरेशन गैप एक बार, कई बार क्या होगा, कोड में डायरेक्ट इंफॉर्मेशन दे देगा, जैसे बोल देगा A at the rate B, और ए और बी में ही रिलेशन आप लोगों को पूछ रहा होगा, तो वो डायरेक्ट रिलेशन दे देगा। तो उसमें आपको जेंडर जनरेशन गैप क्या करोगे, उसी को देख के आप डायरेक्ट रिलेशन बता दोगे। किसी को थोड़ा भी समझ में नहीं आ रहा है ना, तो अगले प्रश्न के ऊपर हम लोग चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन ने बोला है P at the rate Q means P is mother of Q. इसी तरीके से ये सारे के सारे सिंबल दे रखे हैं। तो सबसे पहले आप इन सिंबल्स को डिकोड करके अपने पेपर में साइड में लिखेंगे। सिंबल्स को सिर्फ थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन हर क्वेश्चन में हम लोग डिकोड नहीं करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल इस तरह P at the rate Q लिखा, मतलब P is mother of Q, तो इसका मतलब क्या हो गया, एट द रेट का मतलब तो ये हो गया कि P is mother of Q. उसके बाद में बोला कि P प्लस Q का मतलब हो गया P is wife of Q, तो इसका मतलब प्लस सिंबल का मतलब हो गया P वाइफ है किसकी, Q की, और ये दोनों क्या हैं, एक दूसरे के कपल हैं। फिर नेक्स्ट आपको बोला गया do P is brother of Q, dollar का मतलब जो है ये ऐसे करके डॉलर बना हुआ है, इसका मतलब है कि P is brother of Q, तो ये आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद बोला गया percentage P is father of Q, percentage का मतलब हो गया P फादर है Q का। एट लास्ट में बोला P एंड Q का means P is husband of Q, तो एंड का मतलब क्या हो गया, कहाँ लिखूं भैया, नीचे लिख देते हैं। एंड का मतलब हो गया P is husband of Q, P Q का हस्बैंड है तो Q वाइफ हो गई और पूरा ही हो गया। इतना सभी लोग कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे बताओ मुझे। आप अलवर से हो, मैं झुंझुनू से हूँ, ठीक है, इतना सभी लोग कर लेंगे, इतने में तो कोई दिक्कत नहीं है। इतना लिखने में कितना टाइम लगेगा, तीस चालीस सेकंड, तीस सेकंड, चालीस सेकंड, फटाफट ये डिकोड करके लिखना। मैंने इतना बड़ा बड़ा लिखा आपको दिखाने के लिए, इसलिए समय लगा। अब आ जाओ इसमें, इसमें देखो नन ऑफ these option नहीं है भाई, भूल जाओ इस नन ऑफ these option को। इसमें सिर्फ आपके पास चार ही ऑप्शन है, इन चार में से पता करना है आप। आप देखो भाई, अगर कहीं पर आज आपको इसका ब्राइटनेस ज़्यादा लग रहा है कि कुछ मुझे ही लग रहा है? एक सेकंड को देखने दो, मेरी आंखों पे असर क्यों कर रहा है? ज़्यादा तो नहीं है यार, ठीक है उतना ही है, <laughs> ज़्यादा नहीं है, मुझे ही लग रहा है। ठीक है चलो, तो इसने बोला P at the rate Q means P is mother of Q, इस तरीके से ये पूरा डाटा दे दिया। अब मान लो आप एक भूल जाओ ये सब कुछ, आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं कुछ भी देता हूँ, मैं ऐसे दे देता हूँ P dollar Q, P dollar Q नहीं, कुछ और दे दिया मैंने, ए एंड बी। जैसे आपने ए एंड बी देखा ना, तो आपको कहाँ जाना है, एंड कहाँ, एंड ये रहा, एंड ये रहा। तो एंड में जो पहले वाला है उसका जेंडर मेल और इसका फीमेल, आपको पता लग गया कि नहीं लग गया बताओ? देखते ही एंड को देखा, इसको देखा। हिंदी में क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं है इसका। ग्लास मेरे पास दो तीन है, ये थोड़ा टूट गया था, इसको सुधरवा के लेके आया हूँ। ग्लास बहुत तोड़ता हूँ मैं, कभी कहाँ रख देता हूँ तो टूट जाता है इंस्ट्रूमेंट्स के बीच में। ठीक है, तो आपको पता लग जाएगा। अगर मान लो मैं यहीं पे ऐसे लिख देता कि ए डॉलर बी, तो बताओ ए का जेंडर क्या होगा? आपने देखा डॉलर, डॉलर में पहले वाले का जेंडर हो गया मेल और दूसरे वाले का जेंडर पता है क्या आपको? इसका बी का जेंडर पता चला इससे? बताओ, डॉलर से नहीं पता लगा ना, नहीं पता लगा। तो जेंडर सभी लोग इस तरीके से पता लगा लेंगे। ठीक है, अब मुझे बताओ इन सभी में से कौन कौन से सिंबल में जनरेशन गैप आ रहा है? देखो एक दो एट द रेट में आ रहा है, एट द रेट में देखो अगली जनरेशन में पहुंच रहा है, एक परसेंटेज में आ रहा है। और कोई सिंबल से जनरेशन गैप पड़ेगा? और किसी सिंबल से जनरेशन गैप नहीं पड़ेगा ना, और किसी सिंबल से जनरेशन गैप नहीं पड़ेगा, सिर्फ इन्हीं दो सिंबल से पड़ेगा बस। इतना सा ऑब्जर्वेशन करना है आपको हर क्वेश्चन में। अब मैंने सिखा दिया, अब आपको पाँच पाँच मिनट के अंदर करना है जब भी क्वेश्चन सामने आ जाए तभी। अब आ जाओ इस क्वेश्चन के ऊपर, इसको कैसे करेंगे हम लोग। मैंने क्वेश्चन में देखा कि which of the following means A is mother in law of D, इसमें से किसके हिसाब से A mother in law of D हो जाएगी। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि ए मदर इन लॉ होगी डी की, इसका मतलब ए का जेंडर क्या होना चाहिए, फीमेल होना चाहिए सारी जगह पे। पहले ए को ढूंढो, ए ये रहा, ए में प्लस आया है तो प्लस में पहले वाले का क्या होता है, प्लस में पहले वाले का फीमेल होता है, तो ये ऑप्शन हो सकता है। इसमें देखो एट द रेट है, तो एट द रेट में पहले वाले का क्या होता है, एट द रेट में पहले वाले पी होता है, इसका मतलब क्या होता है, फीमेल ही है। फिर इसमें देखो ए एट द रेट फिर से आया तो वही फीमेल है, इसमें फिर प्लस आया तो फीमेल है। तो क्या जेंडर से कुछ पता आता पता लगा?
जेंडर से नहीं लगा, जेंडर से लग सकता था, एक दो ऑप्शन जेंडर से भी आउट हो सकते थे, लेकिन नहीं हुए इस क्वेश्चन में, है ना, इस क्वेश्चन में नहीं हुए। तो जनरेशन गैप देखो, मुझे बताओ A is mother in law of D, या इसका मतलब ए और डी के बीच में जनरेशन गैप कितना होना चाहिए? एक जनरेशन का गैप होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मदर इन लॉ है ना भाई, एक जनरेशन का गैप होना चाहिए। अब देखो ए से जब तक मैं डी तक जा रहा था तो प्लस आया, प्लस की वजह से तो कोई जनरेशन गैप नहीं होता, परसेंटेज की वजह से भी कोई जनरेशन गैप नहीं होता, प्लस की वजह से भी कोई जनरेशन गैप नहीं होता। तो पहले वाले ऑप्शन में तो ए और डी के बीच में जनरेशन का कोई गैप ही नहीं है, तो कैंसिल आउट। इसको बनाने की जरूरत नहीं है आप लोगों को अलग अलग। फिर देखा ए और डी में क्या ये डायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है, इसको बोलते हैं डायरेक्ट रिलेशन, इसलिए बोलते तीसरा डायरेक्ट रिलेशन पे ध्यान देना है, है ना। तो ए और डी में डायरेक्ट रिलेशन देखा तो एट द रेट का मतलब क्या है, ए तो माता हो गई डी की, तो क्या ए मदर इन लॉ हुई डी की? ए तो मदर हो गई ना सीधी सीधी, ए तो मदर हो गई डी की, तो ये भी कैंसिल आउट हो गया, हो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा। उसके बाद में आ जाओ, परसेंटेज से और एट द रेट दोनों से हो रहा है जनरेशन गैप। इसके बाद में तीसरे में गए, ए ये रहा और डी ये रहा, तो ए से डी तक जब मैं जा रहा था तो एक तो एट द रेट आ गया एक बार, तो एक जनरेशन गैप, एक परसेंटेज आ गया, दो जनरेशन गैप। तो बताओ ए और डी के बीच में दो जनरेशन गैप हो सकते हैं? नहीं हो सकते, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल आउट। फिर मैंने देखा ए ए रहा और डी ए रहा, एक सेकंड रुकिएगा, पहले वाले ऑप्शन में हो रहा है, यही बोल रहे थे ना आप लोग, सॉरी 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 सॉरी, इस पहले वाले ऑप्शन को छोड़ दो। ए से डी तक गया मैं तो दो बार परसेंटेज आ गया, तो दो बार जनरेशन गैप हो गया, तो ये भी ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया, तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा आपका, क्योंकि परसेंटेज से हो रहा है ना जनरेशन गैप। देखो ए से डी गया तो परसेंटेज से एक ही बार जनरेशन गैप हो रहा है, तो एक ही जनरेशन गैप होना चाहिए, तो ये सही हो गया आंसर। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं। सबसे पहले हमने क्या देखा, जेंडर देखा। हर केस में ए का जेंडर क्या आ रहा है, फीमेल आ रहा था, तो उससे तो कुछ पता नहीं था। फिर जनरेशन गैप देखा, ए से डी तक गया, पहले वाले ऑप्शन में एक बार ही परसेंटेज आया, परसेंटेज और एट द रेट से जनरेशन गैप होता है, तो एक ही जनरेशन गैप हुआ, तो ये आंसर हो सकता है मेरा। फिर गया नीचे, ये रहा ए और ये रहा डी, बताओ ये डायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है? डायरेक्ट रिलेशन देखा, एट द रेट से क्या होता है, मदर का रिलेशन होता है, तो मदर इन लॉ का नहीं होता है, तो ये कैंसिल हो गया। ये ए रहा, ये रहा डी रहा, बीच में देखो एक बार एट द रेट आ गया, एक बार परसेंटेज आ गया, यानी दो जनरेशन का गैप हो गया, दो जनरेशन गैप नहीं हो सकता। ये यहाँ ए रहा, ये डी रहा, यहाँ से ए से डी तक जाओगे तो एक बार परसेंटेज, दो बार परसेंटेज, दो जनरेशन गैप, ये भी आंसर नहीं हो सकता, तो ऑप्शन नंबर ए जो आंसर। बताओ ये टेक्निक का थोड़ा थोड़ा हिस्सा समझे कि नहीं समझे? अभी एक क्वेश्चन से हो नहीं सकता पूरा आ जाए, आगे और करेंगे अभी।
ठीक है ना, कॉन्सेप्ट रिपीट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है मुझे को। अब फिर से एक बार दिखाता हूँ मैं। देखो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, जो भी कोडेड वाले क्वेश्चंस होते हैं, P at the rate Q means P is mother of Q, तो आपने सीधा लिख दिया। एट द रेट का मतलब क्या होगा, P is mother of Q. उसके बाद में बोला गया P plus Q, P is wife of Q, ठीक है। तो ये क्या है, प्लस का मतलब क्या हो गया, P is wife of Q, ठीक है। पी डॉलर क्यू का मतलब होता है P is brother of Q, P is brother of Q. ये किसका मतलब होता है, ये होता है डॉलर का मतलब। ये इधर लिख रहा हूँ भाई मैं। Percentage P is father of Q, percentage का मतलब P is father of Q. P and Q का मतलब P is husband of Q, P is husband of Q, तो क्यू वाइफ हो गई। ये हो गया। अब अगर आपको कहीं पर भी एट द रेट दिखे तो उससे पहले वाला वर्ड तो पी की जगह आएगा और उसके बाद वाला वर्ड क्या आएगा, क्यू की जगह आएगा। कहीं पे आपको डॉलर दिखे तो उससे पहले वाला वर्ड पी की जगह, बाद वाला वर्ड क्यू की जगह। कहीं पे आपको परसेंटेज दिखे तो पहला वाला वर्ड पी की जगह, दूसरा वाला वर्ड क्यू की जगह, ऐसे ही आएगा, ऐसे आएगा ना भाई, ठीक है, इसी तरीके से आएगा। तो देखो भाई, नन ऑफ these का ऑप्शन काट दो यहाँ से, नहीं है ये ऑप्शन में, नहीं आएगा वहाँ पे। Which of the following means A is mother in law of D. अब इन ऑप्शंस में से आपको ये छांटना है कि कौन मदर, मदर किस ऑप्शन के हिसाब से मदर है। तो एक तरीका तो ये हो सकता है हम इसका ही ब्लड ट्री बनाएं, हम इसका ही ब्लड ट्री बनाएं, हम इसका ही ब्लड ट्री। ब्लड ट्री कैसे बनेगा, ए प्लस एम, तो प्लस का मतलब क्या है, देखो यहाँ पे पी और क्यू वाइफ है, हस्बैंड वाइफ है, तो इसका ब्लड ट्री कैसे बनेगा, ए वाइफ हो जाएगा, एम हस्बैंड हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से परसेंटेज का, इसी तरीके से इसका ही बनाओ, इसका ही बनाओ, इसका ही बनाओ, चारों का ब्लड ट्री बनाना पड़ेगा। लेकिन हमें ब्लड ट्री नहीं बनाना है, जहां तक पॉसिबल हो नहीं बनाना है। अगर मजबूरी फंस गई तो बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पिछले मैंने तीन कॉन्सेप्ट बताए, जेंडर से देखो, फिर जेंडर नहीं पता चले तो जनरेशन गैप से देखो, डायरेक्शन, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन, तीन चीजें देखनी है आप लोगों को। तो सबसे पहला मैंने जैसे ही बताया था जेंडर से देखूंगा, तो मैं सबसे पहले मुझे क्या पता लगा, ए का अगर इनमें से जो ऑप्शन होगा आंसर, उसमें ए का जेंडर क्या होना चाहिए, उसमें ए का जेंडर आपका फीमेल होना चाहिए, क्योंकि A is mother in law of D, ठीक है, A is mother in law of D, तो ए का जेंडर फीमेल होना चाहिए। तो मैंने देखा यहाँ पे देखो ए के बाद में प्लस आ रहा है, तो बताओ प्लस यहाँ था, प्लस में पहले वाला क्या होता है, फीमेल होता है, तो पहले ही आ रहा है तो फीमेल है। यहाँ देखा at the rate, at the rate में भी देखो पहले वाला क्या होता है, फीमेल होता है, तो यहाँ भी फीमेल है। यहाँ फिर एट द रेट तो फीमेल ही होता है, प्लस आया ऊपर ही प्लस था तो ये भी फीमेल, यानी कि जेंडर से मुझे कुछ नहीं पता चला। कोई बात नहीं, मैं मेरे सेकंड स्टेप के ऊपर जाता हूँ। Second step means generation gap.
अब देखो जनरेशन गैप किस कौन कौन से सिंबल से होगा, एक तो एट द रेट से एक का जनरेशन गैप, पी का जनरेशन। अब तो ए और डी के बीच में कितना जनरेशन गैप होना चाहिए, एक जनरेशन गैप होना चाहिए, क्योंकि मदर इन लॉ है ना तो ऊपर वाली पीढ़ी में है। तो देखो ए और डी के बीच में गया तो प्लस से कोई जनरेशन गैप नहीं होता, नहीं, नहीं होता। किससे होता है, सिर्फ परसेंटेज से जनरेशन गैप हो रहा है, सिर्फ परसेंटेज से या एट द रेट से। देखो आप तो इसमें एक ही बार आया परसेंटेज ए और डी के बीच, मतलब एक जनरेशन का गैप है, तो ये आंसर हो सकता है। कंफर्म नहीं हूँ, नहीं हूँ अभी भी मैं, बाकी देखना है। यहाँ ए था यहाँ डी था, क्या बताओ डायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है ए और डी में? तो तीसरा पॉइंट, कहीं डायरेक्ट रिलेशन आ जाए तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन आ जाए तो डायरेक्ट देखो, तो ए और डी में एट द रेट का मतलब क्या होता है, पहले वाली मदर दूसरे वाला बेटा या बेटी, तो ए तो मदर होगी ना डी की, तो मदर इन लॉ नहीं होगी, तो कैंसिल आउट। दूसरा देखो ए से डी तक जाना है, ए से डी के बीच में देखना है, आगे से आपको कोई मतलब नहीं है, ए और डी में तो एक जनरेशन गैप है, तो देखा एक बार एट द रेट आ गया, एक बार परसेंटेज आ गया, तो दो जनरेशन गैप, दो जनरेशन गैप नहीं हो सकते। ये ए रहा ये डी रहा, इन दोनों के बीच में देखो दो बार परसेंटेज आ गया, इसका मतलब दो जनरेशन गैप, ये भी नहीं हो सकता। तो एक ही ऑप्शन बचा, option number A is your correct answer. बताओ समझ गए? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाए, कोई टेंशन की बात नहीं, हम कितनी बार ही पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सेम वही क्वेश्चन है, आप लोग इसको करने का प्रयास करो, मैं इतने इसके वो सिंबल विम्बल लिखता हूँ ना। ये फादर इन लॉ है भाई, इन है यहाँ पे, P at the rate P is mother of Q, मुझे बार बार लिखना पड़ेगा यार ये, P is mother of Q, P is wife of Q. आप लोग करते रहो इस क्वेश्चन को, सेम क्वेश्चन है भाई, एक आपको तो एक बार ही लिखना पड़ेगा एग्जाम में, हर क्वेश्चन में नहीं लिखना पड़ेगा। मेरे तो पिछली स्लाइड पे गया इसलिए दोबारा लिख रहा हूँ। अरे बहुत आसान है ये, ऑप्शन सी कई लोग आंसर कर रहे हैं। आ जाओ अब बताते हैं। देखो दो ऑप्शन हो सकते हैं, या तो इसके पूरे का क्या बनाने बैठ जाओ आप लोग, क्या बनाने बैठ जाओ, ब्लड ट्री बनाने बैठ जाओ, या दूसरा ऑप्शन है आपके पास ब्लड ट्री बनाओ थोड़ा समय लगेगा। In the expression this who among the following is, who among the following is father in law of M, M का फादर इन लॉ कौन होगा इन चारों ऑप्शन में से। अब देखो इसका दो ही मतलब है, एक तो इन चारों ऑप्शन में से जो मेल होगा वही फादर इन लॉ होगा, और एक जो भी फादर इन लॉ होगा एम का, एम में और फादर इन लॉ में कितने जनरेशन का गैप होना चाहिए, एक जनरेशन का गैप होना चाहिए। बस पांच ऑप्शन है। देखो आर क्या है, सबसे पहले एक एक ऑप्शन देखो, आर क्या है बताओ, एट द रेट के हिसाब से आर फीमेल है कि नहीं है बताओ, आगे वाला सिंबल देखा, आर इस एट द रेट के हिसाब से फीमेल है, ये लो कैंसिल हो गया नहीं हो गया ऑप्शन बताओ, कैंसिल हो गया एक ऑप्शन तो। टी देखना भाई, टी क्या है, टी एंड के हिसाब से क्या है, अरे एंड कहाँ गया, एंड नहीं लिखा मैंने, डॉलर डॉलर ये रहा ना डॉलर, हाँ ब्रदर, इसके हिसाब से ये टी क्या है, मेल है कि नहीं है, तो टी ऑप्शन हो सकता है अभी भी। के देखा, के के एंड के हिसाब से देखो क्या है, एंड के हिसाब से देखो मेल है के, तो के भी नहीं हो सकता, ये भी आंसर हो सकता है। एस देखना भाई, S, S percentage G, percentage पे देखना तो एस भी क्या है, मेल है तो एस भी हो सकता है। जी देखना भाई, जी कहाँ है, एस परसेंटेज जी, जी एकदम लास्ट में आ रहा है, बताओ जी का जेंडर पता चलेगा भाई, जी के बाद में तो कोई सिंबल नहीं आ रहा है, इससे पहले वाले से तो एस जी, तो परसेंटेज के बाद वाला नीचे, तो क्या जी का जेंडर पता लगेगा आपको? नहीं पता लगेगा, ठीक है, तो जी का जेंडर नहीं पता लगेगा तो कैसे, क्या नहीं समझ में आ रहा आप ये प्लीज कमेंट करेंगे, ठीक है, जिन्होंने भी लिखा। अब फिर मैं वही चीज़ आपको समझाऊंगा, समझ नहीं आ रहा उसमें कोई दिक्कत नहीं है, समझा देंगे दोबारा। इन तीन ऑप्शन में से कोई आंसर होगा, उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ये आप लोगों का क्या था, फीमेल हो गया और इसका जेंडर नहीं पता चला, इसलिए ये क्या नहीं हो सकते, फादर इन लॉ नहीं हो सकते। ये तीनों मेल हैं, इनमें से कोई होगा, देख लो कोई दिक्कत नहीं है। अब मैंने सबसे पहले क्या देखा, टी और एम, टी एरा और एम एरा, क्या इनमें कोई जनरेशन गैप है? एक का जनरेशन गैप होना चाहिए। टी से एम तक जाएंगे तो क्या जनरेशन गैप है, बीच में डॉलर आ रहा है एंड आ रहा है, इससे तो जनरेशन गैप होता नहीं है। जनरेशन गैप या तो एट द रेट से होगा या परसेंटेज से होगा, तो नो जनरेशन गैप, तो दैट इज कैंसिल आउट. के का देखना भाई, के से डी के बीच में जाएंगे तो कितना जनरेशन गैप है बताओ, के ये रहा और डी ये रहा, कितना जनरेशन गैप है, एक बारी एट द रेट आया तो एक ही जनरेशन गैप है, तो के आंसर हो सकता है। एस का और देखो, ठीक है, एस और एम में देखना भाई, बताओ एस और एम में डायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है? एस और एम में डायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है? M at the rate S, तो डायरेक्ट रिलेशन वाला देखो, तो एम मदर हो गई एस की, तो यहाँ तो फादर इन लॉ का कोई चक्कर ही नहीं है, तो एस भी कैंसिल आउट हो गया, तो ऑप्शन बचा C, that is your answer. देखो आपको लग रहा होगा सर इतना झमेला क्यों कर रहे हैं, हम ब्लड ट्री ही बना लेते हैं। एक बार समझने में मुश्किल है, लेकिन जब एक बार समझ लिया उसके बाद में करने में बहुत फास्ट है। सर टी बताइएगा प्लीज, बिल्कुल बता देंगे टी। देखो एम और देखो टी का जेंडर तो आपको पता ही है क्या होगा, टी का जेंडर मेल होगा तो अपने क्राइटेरिया में आ गया। अब टी से देखो एम तक जाऊंगा मैं, तो टी और एम में कोई जनरेशन गैप नहीं है, एक डॉलर है एक एंड है, कोई जनरेशन गैप नहीं है। डॉलर और एंड से तो कोई जनरेशन गैप आता ही नहीं है। देखो जनरेशन गैप या तो परसेंटेज से आता है, एट द रेट से आता है, तो जनरेशन गैप नहीं है इसलिए फादर इन लॉ नहीं हो सकता। ठीक है, चलो आ सकता है प्री में भी, कोई बड़ी बात नहीं है, पीओ वीओ में कहीं एसबीआई वगैरह में, आरआरबी में तो मुश्किल है देखो, लेकिन फिर भी आ जाए छोटा मोटा कोई क्वेश्चन, इसलिए मैं फॉर द सेफ्टी कॉज में आप लोगों को ये करवा रहा हूँ। ठीक है, अब देखो इसको मैं बार बार में नहीं लिखूंगा यहाँ पे, आप एक बार इस क्वेश्चन को करें, मैं इधर खड़ा होकर लिख देता हूँ, आपको इधर दिखता रहेगा। चलो भाई ये प्रश्न है आप लोगों का, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है देखिएगा ध्यान से। इन द एक्सप्रेशन दिस, ये एक्सप्रेशन है, how S related to D, S का डी से क्या रिलेशन है ये आपको बताना है। बताओ रिलेशन डिफाइन करने के लिए तो आपको ब्लड ट्री बनाना ही पड़ेगा, ब्लड ट्री बनाना पड़ेगा ना, ब्लड ट्री बनाना पड़ेगा। How S related to D, तो एस क्या होगा? जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना तो how S related to S D का क्या लगता है, तो एस का सबसे पहले जेंडर जरूर देख लिया करो। एस का यहां से जेंडर निकाल पाओगे आप बताओ? एच प्लस एस है तो प्लस का मतलब क्या है, प्लस में बाद में आ रहा है ना ये, तो बाद में प्लस का मतलब मेल है ना, पता लग जाएगा मेल है, तो मेल है तो इनमें से कोई भी आंसर हो सकता है।
इनमें से कोई भी आंसर हो सकता है, ब्रदर भी हो सकता है, अंकल भी हो सकता है, कजन भी हो सकता है, सन इन लॉ भी हो सकता है। तो अब इस केस में हम लोग क्या करेंगे, ब्लड ट्री बनाएंगे ही बनाएंगे। लेकिन अब कुछ स्टूडेंट क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे के से लेके और यहाँ तक ब्लड ट्री बना देंगे पूरा, और उसमें टाइम होता है वेस्ट। अरे भाई आपको रिलेशन पता किस किस में करना है, एस में और डी में, तो एस से लेके डी तक बनाओ बस, एस से लेके डी तक बनाओ। तो डी एट द रेट से स्टार्ट करो। डी एट द रेट एच का मतलब क्या होगा, डी मदर है एच की, एट द रेट का मतलब मदर एच की, प्लस का मतलब क्या होता है, प्लस ढूंढो, प्लस मतलब वाइफ है, यानी कि एच वाइफ है एस की। यही ब्लड ट्री बनेगा, इतने से में काम हो जाएगा, पूरा बनाने की जरूरत नहीं है। तो how S related to D, S D का क्या लगता है बताओ, दामाद लगता है कि नहीं लगता है, सन इन लॉ लगता है कि नहीं लगता है, वाइफ का क्या है, वाइफ की माँ है, तो वाइफ की माँ है मतलब ये तो इसकी मदर इन लॉ होगी, लेकिन इसका रिलेशन पूछा है। तो देखो बेटी का हस्बैंड है कि नहीं है इसके, डी के, how S related to D, S D का क्या लगता है, तो देखो डी के बेटी का हस्बैंड है एस, यानी कि क्या लगेगा, सन इन लॉ लगेगा। ठीक है जी। देखो भाई सारी क्लासेस का टाइम टेबल नहीं आ सकता, सिस्टम में ऐसा है नहीं, हम लोग हमारे हिसाब से क्लासेस लगाते रहेंगे। क्लासेस का टाइम टेबल यही है कि ग्यारह बजे डेढ़ बजे क्लास होती है। वो आप देखो वी सिंह जी, आप अगर दोनों एक साथ देख के समय बचा सकते हो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं। मैं पहले जेंडर देखता हूँ, कई बार मेरा जेंडर से ही काम हो जाता है, जनरेशन गैप मुझे देखना नहीं पड़ता है, ठीक है, इसलिए मैं पहले जेंडर देखता हूँ फिर जनरेशन गैप देखता हूँ। चलो भाई अब ये प्रश्न है आप सभी की प्रैक्टिस के लिए, आप करोगे आंसर कमेंट करोगे उसके बाद मैं बताऊंगा। अब आ जाओ तो फिर इस क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। सबसे पहले तो आप इनको डिकोड कर लेना, अब मैं डिकोड नहीं कर रहा हूँ, मैं तो पढ़ पढ़ के कर दूंगा, ठीक है, डिकोड करके लिखने की जरूरत नहीं है। देखो क्वेश्चन पूछा गया है, अब हिंदी में ले लो भाई, कौन नाराज हो रहा था, हिंदी में भी आगे लो प्रश्न, एक प्रश्न के दो तीन क्वेश्चंस की दिक्कत थी, ठीक है ना, हिंदी में भी आगे देखो क्वेश्चन। अब What will come in place of question mark to establish that N is father of T in the following expression? N को फादर होना पड़ेगा T का, ठीक है, N is father of T। तो भाई इसके लिए आप लोगों को, को सिंबल ही बताना है बीच में, तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, पहले तो इसका ट्री बनाना पड़ेगा। तो N प्लस आर, तो प्लस का मतलब क्या है, पी क्यू का पिता है, तो N पिता है आर का, तो N पिता है आर का। फिर एस गुणा टी, बीच में तो हमें नहीं पता आर और एस के बीच में क्या रिलेशन होगा, हमें नहीं पता, तो एस गुणा टी दिया गया है, ठीक है। तो पी क्यू की बहन है, इसका मतलब ये हो गया, तो एस टी की बहन हो गई, तो इन दोनों में क्या रिलेशन हो गया, एस टी की बहन हो गई। अब देखो भाई, ये अलग डायग्राम, ये अलग डायग्राम, इन दोनों के बीच का क्वेश्चन मार्क हमें नहीं पता, ये हमको निकालना है। तो आप ध्यान से समझना, आप ये देखो आपको बोला क्या गया है, बोला गया ये गया कि N is father of T, N को टी का फादर होना चाहिए। देखो एन अभी फादर है आर का, तो अगर एन टी का फादर होगा तो ये आर के भाई बहन होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए दोनों के दोनों, तो इसका मतलब ये यहाँ आने चाहिए, बताओ। तो पहले टी आर, आर और एस, ठीक है, यहाँ आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए बताओ, समझ गए, इतना आइडिया लगा सकते हो ना। अब देखो इसने बोला कि आर और एस इसके बीच में क्या आना चाहिए चाहिए, तो देखो क्वेश्चन मार्क। अब आप देख लो कि पी क्यू की माँ है, ये तो आ नहीं सकता आर और एस के बीच में, पी क्यू का पिता ये भी नहीं आ सकता, गुणा पी क्यू की बहन है, तो आर एस की बहन भी हो सकती है। अगर यहाँ पे गुणा आ जाएगा तो आर बहन हो जाएगी, एस की गोला लग जाएगा। फिर यहाँ पी माइनस क्यू करते पी क्यू का भाई है, अगर आप लोगों का माइनस आ जाएगा तो आर क्या हो जाएगा, एस का भाई हो जाएगा, लेकिन पिता तो रहेंगे ना एन के, तो गुणा और माइनस दोनों में से कोई भी आ सकता है। तो गुणा और माइनस इनमें से कोई नहीं, और क्या है, या फिर इस ऑप्शन को चेंज करके मल्टीप्लाई कर दो इसकी जगह पे, ठीक है, समझ गए भाई। इसमें छोटा सा क्वेश्चन है, छोटा सा डायग्राम है, तो यहीं से पता कर लो। हर चीज़ एक ही तरीके से करोगे क्या? स्मार्ट वे वो होता है कि जो चीज़ जहाँ आसानी से हो जाए वहीं से हो जाए। अच्छा सी ऑप्शन दे रखा है क्या? अच्छा माइनस गुणा, अच्छा इधर दे रखा है, ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है ठीक है, हाँ ये हो गया, तो ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा आप सभी लोगों का। समझ में आया ये कैसे किया हमने? ठीक है, चलो इस क्वेश्चन का आंसर करो भाई। चलो तो इस तरीके से एक रिलेशन दिया गया है, बोला गया है वी और वाई में गिवन एक्सप्रेशन के हिसाब से क्या रिलेशन है, V and what is the relation between V and Y.
तो इस तरीके से एक रिलेशन दिया गया था मुझे। तो चाहूँ तो मैं इसका डायग्राम भी बना सकता हूँ, छोटा सा डायग्राम बनेगा तो डायग्राम से भी कर सकते हैं, लेकिन एक तरीका बताता हूँ। बोला गया V is grand mother of Y, तो वी का जेंडर क्या होना चाहिए, फीमेल होना चाहिए इसके हिसाब से। तो देखो we divide आ रहा है तो डिवाइड आ रहा है तो पी क्यू की माँ है, तो वी क्या हो गया, वी का क्या हो गया, जेंडर फीमेल ही होगा। Y is son of V, तो वाई का जेंडर यहाँ पे क्या आना चाहिए, मेल होना चाहिए। तो प्लस में देखो, प्लस में देखा पी क्यू का पिता है, तो यहाँ भी देखो ये हो गया। तो इसी तरह का वी फादर ऑफ वाई, तो यहाँ भी फिर से, तो इस तरीके से ये ऑप्शन तो कैंसिल हो गया क्योंकि वी तो क्या है, वी फीमेल है और वाई मेल है अपने हिसाब से। तो V is grand father of Y, तो वी फिर से फीमेल है। तो इन दो ऑप्शन में से होगा। अब आप लोग उसमें से चेक कर सकते हैं, जनरेशन गैप वगैरह लगा लोगों के, लेकिन वैसे भी कर सकते हो इसको। लेकिन ब्लड ट्री इसका छोटा सा ही बनेगा क्योंकि छोटा सा तो डायग्राम है, एक ही ब्लड ट्री बनाना है। जहाँ मल्टीपल ब्लड ट्री बनाने पड़े, बड़ा ब्लड ट्री बनाना वहाँ पे अवॉइड करते हैं। यहाँ देखो वी भाग डब्लू, तो भाग का मतलब क्या है, पी क्यू की माँ है, तो वी माँ है डब्लू की। भाई भाग का मतलब दिया हुआ है ना यहाँ पे, डिवाइड का मतलब पी क्यू की माँ है तो वी डब्लू की मदर हो गई। फिर बोला गया डब्लू माइनस एम, तो माइनस देखो पी माइनस क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, तो इसका मतलब डब्लू भाई हो गया एम का, तो डब्लू भाई हो गया एम का। उसके बाद में बोला कि एम प्लस वाई दिया गया है, तो प्लस का मतलब क्या है, पी क्यू का पिता है, यानी कि एम वाई का पिता हो गया, एम वाई का पिता हो गया ये लो। फिर वाई गुणा एस दिया गया है, तो गुणा का मतलब क्या है, पी क्यू की बहन है, तो वाई बहन हो गई किसकी, एस की। एस का जेंडर नहीं पता आप लोगों को। तो इस तरीके से ये आप लोगों का निकल के आ जाता है डायग्राम। तो इसमें आप देख लो क्या पूछा गया है, किस किस के बीच में, वी एंड वाई. तो वी एंड वाई के बीच में अगर आप लोग देखेंगे तो वी और वाई में क्या है भाई, ये दोनों भाई हैं और ये इसका बेटी, ये इसकी बेटी और ये इसकी माँ है, तो इसका मतलब दादी हो गई है, ये तो ग्रैंड मदर हो गई, वी ग्रैंड मदर हो गई ना, तो V is grand mother of Y. ठीक है, तो ये निकाल सकते हो। किस किस को समझ में आ गया? हाँ, एस की जरूरत नहीं है, वो मैं समझ गया आपकी बात। ठीक है, अगर आप डायरेक्ट निकालना चाहते हैं तो डायरेक्ट का तरीका मैंने बता दिया था आप लोगों को। दो तो जेंडर से कैंसिल आउट हो गए, दो तो जेंडर से कैंसिल आउट हो गए। आप देख लो इस हिसाब से वी और वाई में दो जनरेशन गैप होने चाहिए। जनरेशन गैप किस किस से पैदा हो रहा है देखना भाई, एक तो डिवाइड से पैदा हो रहा है क्योंकि माँ है, और एक प्लस से। तो जनरेशन गैप सिर्फ और सिर्फ डिवाइड और प्लस से पैदा हो रहा है। तो अब देखो वी और वाई के बीच में कितनी बार आ रहा है डिवाइड और प्लस, दो बार आ रहा है, तो दो जनरेशन गैप दो ही होना चाहिए ग्रैंड मदर और सन में। ठीक है, और यहाँ देखो वाई सन ऑफ वी, तो वी और वाई में दो जनरेशन गैप आ रहा है, लेकिन इसके हिसाब से तो एक ही आना चाहिए था, तो ये वैसे कैंसिल हो जाता है। सीधा भी कर सकते हो।
ठीक है ना, सीधा भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ जी अर्जुन गुजर जी, आपको बिल्कुल गाइड किया जाएगा, चिंता की कोई बात नहीं करें। चलो आ जाओ। आज तक मैं बताऊँ, आज तक मैंने जितने भी लाइव बैच लिए ना, यहाँ तो कभी नहीं लिए, Bankers Point में तो पहला लाइव बैच है। कभी भी इतना डिटेल में नहीं पढ़ा है, कभी भी इतना समय लेके नहीं पढ़ा है कि चार चार पाँच पाँच क्लासेस चल रही हैं एक ही टॉपिक की। मैं बता रहा हूँ, मैं मतलब मैं जो भी अपनी बैंकिंग के अंदर जो भी लोग पढ़ाते हैं उनके अंदर मैं एक ऐसा टीचर हूँ जो एक से दो महीने में दोनों सब्जेक्ट कंप्लीट करा देता है, क्योंकि मैं उतना ही पढ़ाता हूँ जो या तो एग्जाम में आता है, दूसरा मैं कॉन्सेप्ट बेस पढ़ाता हूँ तो कॉन्सेप्ट क्लियरिटी हमें इतनी दे देता है कि हमें पाँच पाँच सौ क्वेश्चन कराने की जरूरत नहीं पड़ती। ठीक है ना, हमें पाँच पाँच सौ क्वेश्चन, अ, मतलब कराने की जरूरत नहीं पड़ती। पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं आपको उतना ही सिलेबस करा रहा हूँ लेकिन बहुत ज़्यादा समय लेके करा रहा हूँ, आराम आराम से। ठीक है, फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझे बताओ, हम लोग उसका भी समाधान करेंगे। ठीक है, और आप ये मत सोचो कि यहाँ पे आप 80 से लेके कभी-कभी 150 के बीच में लोग लाइव रहते हैं तो इतने ही लोग देखते हैं। इस कोर्स में अराउंड 1900 प्लस हो गए होंगे अभी तक, तो 2000 भी हो सकते हैं। इतने स्टूडेंट्स हैं, ज़्यादातर लोग ऑफलाइन देखते हैं, ज़्यादातर लोग इसी वीडियो का जो रिकॉर्डेड वर्जन जाता है। ठीक है, और सभी देखते हैं, हमारे पास डाटा है, हर लेक्चर को कम से कम 1500 से ज़्यादा लोग देख रहे हैं। ठीक है, इसीलिए देख रहे हैं ताकि उनको कुछ फ़ायदा मिल पाए। तो कंपटीशन बहुत है, आप आराम आराम से पढ़ो, काफ़ी अच्छे से हम लोग पढ़, पढ़ रहे हैं। ठीक है, चलो आ जाओ। इसमें बोल रहा है व्यंजक दिस में एल का एन से क्या संबंध है, how L related to N in the given expression. L का क्या संबंध है, एल देखा लास्ट में आ रहा है, पहले ये बताओ एल का जेंडर कौन सा है, एल का जेंडर निकाल, तो माइनस का मतलब क्या है, पी क्यू का भाई है, तो यहाँ लास्ट में अगर ब्लड ट्री बनाओगे तो टी भाई निकलेगा एल का, तो क्या एल का जेंडर निकाल पाओगे? अगर लास्ट दो का बनाए तो पहले का छोड़ दो, नहीं निकाल पाओगे। अगर आप जेंडर ही नहीं निकाल पाओगे तो रिलेशन बता पाओगे एल का कि एल एन का क्या लगता है? अगर आप जेंडर ही नहीं निकाल पाएँगे तो आप बता ही नहीं पाओगे। इसका मतलब कैन नॉट डिटरमाइंड, बिना कुछ किए ही ये आंसर हो गया। लो लास्ट में जब कोई चीज आती है ना तो ध्यान दे लेना है कि यही उसका जेंडर तो डिफाइन नहीं होता, तो माइनस का मतलब क्या था, पी क्यू का भाई है, यानी कि लास्ट में ऐसे निकलेगा टी भाई हो जाएगा क्यू का, ए, मतलब एल का, तो एल का तो जेंडर ही नहीं पता चलेगा। तो एल का किसी के साथ रिलेशन नहीं बता सकते आप, क्योंकि एल का तो जेंडर ही नहीं पता हम लोगों को, तो can not be determined, simple, एक सेकंड में आंसर कर सकते हो। अब इससे ज़्यादा टेक्निक्स और क्या पता है, ठीक है जी, है ना, बताओ इससे ज़्यादा शॉर्टकट और को लेकिन निर्धारित नहीं किया जा सकता। आइदर और होता है इनमें कहीं तो फिर हम देखते हैं, आइदर और होता तो कहीं फिर पूरा ब्लड ट्री बनाते हैं हम लोग।
ठीक है, चलो देखो जो गाइडेंस चाहिए आप यहीं पे मांग लो मेरे से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, करो। आइदर बी या सी होता तो वह हो जाता आंसर। हित्विक सिंह, आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं मैं। करो इस क्वेश्चन को, करो। अब ऐसे क्वेश्चन में शॉर्ट ट्रिक की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है भाई। पिछले क्वेश्चन में मैंने बनाए थे, आपको हमेशा क्या करना है, पढ़ना नहीं है बार बार, आपको ये लिख ही लेना है। जैसे अरे जैसे हैश का क्या मतलब है, A is father of B, उसके बाद लिखा है इसका क्या मतलब है, A is mother of B, उसके बाद एट द रेट का मतलब A is son of B, at the rate का मतलब है A is son of B, A is brother of B. ध्यान से देखना इसमें एक चीज का, ये मैंने जो लिखा है ये समझ में आ गया सभी को, इसको रिपीट करूं। जैसे मैंने क्या लिखा, इसने बोला ए हैश बी का अर्थ है ए बी का पिता है, तो ए को पिता बना दिया बी का। इस डॉलर का मतलब क्या लिखा था, A is mother of B, तो ए को मदर बना दिया बी का। यहाँ देखो A is son of B, तो बी ऊपर ए सन हो गया, ठीक है। फिर लिखा गया कि A is brother of B, तो इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। इसमें देखना जो एट द रेट के पहले आ रहा है वो ए ही आ रहा है, बी आ रहा है, लेकिन बी उसके क्या आ रहा है, ऊपर आ रहा है। बस ये चीज का ध्यान रखना। समझ गए इतना सभी लोग? बढ़े आगे क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन ने देखो क्या बोला है, निम्नलिखित व्यंजकों में से कौन से व्यंजक में डब्ल्यू क्यू की बहन है? In which of the following expression W is sister of Q. W Q की सिस्टर है, इसका मतलब डब्ल्यू का सबसे पहले क्या जरूरी है, डब्ल्यू का फीमेल होना जरूरी है। तो पहले एक्सप्रेशन में देखा डॉलर, डॉलर में देखा तो पहले वाला क्या होता है, हमेशा फीमेल होता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हमें, ठीक है। फिर यहाँ देखा डब्ल्यू स्टार, स्टार में क्या इसमें आप डब्ल्यू का जेंडर बता पाओगे? In the option number B can you determine the gender of W?
डब्लू का जेंडर बता पाओगे? देखो स्टार का मतलब क्या है, ए बी की का भाई है, तो इसका नहीं बता पाओगे आप लोग, जेंडर ही नहीं बता पाओगे तो ऑप्शन कैंसिल। आगे चले, डब्लू का जेंडर क्या होगा, डॉलर आ रहा है तो डब्लू डॉलर से तो पता चल गया डब्लू का जेंडर फीमेल है। इसमें ऑप्शन नंबर डी में देखना डब्लू स्टार क्यू, तो डब्लू का जेंडर इसमें क्या हो गया बताओ, स्टार के पहले वाले में तो क्या होता है मेल, तो मेल हो गया तो कैंसिल आउट हो गया। ऑप्शन आपके पास दो ही बचे ए और सी, तो कम से कम तुक्का ही मारोगे तो पचास परसेंट प्रोबेबिलिटी तो बन रही है सही होने की, लेकिन तुक्का नहीं मारना है, हमें देखना है डब्लू क्यू की बहन है, तो क्या डब्लू और क्यू के बीच में कोई जनरेशन गैप होना चाहिए? यहाँ देखो डब्लू और क्यू, देखो यहाँ डब्लू और क्यू में डायरेक्ट रिलेशन है कि नहीं है, तो या तो डायरेक्ट रिलेशन है देख लो, तो यहाँ बोला डब्लू क्यू की बहन है, ठीक है, तो देखो डब्लू और इसमें तो भाई बहन का रिलेशन है, क्यू भाई हो गया बी का, तो ये हो सकता है बी का रिलेशन इसमें तो डिफाइन ही हो गया, लो सी हो गया आंसर, डायरेक्ट रिलेशन हो गया ना क्यू और डब्लू में, तो क्यू भाई हो गया डब्लू का और वो फीमेल है ही, तो ये तो बन गई बात। लेकिन यहाँ पे देख लेना डब्लू और क्यू में क्या कोई जनरेशन गैप है, देखो आ रहा है generation gap, generation gap hash और डॉलर से ही होता है, तो देखो हैश भी आ रहा है डॉलर भी आ रहा है, दो जनरेशन गैप हो गए तो वैसे कैंसिल हो गया। डायरेक्ट रिलेशन से देखा तो वैसे ही इसमें आंसर आ चुका था, कैसे भी कर लो, ठीक है। अच्छा एक चीज और बताओ मुझे, अगर मान लो इन दोनों में, मान लो ये दो ऑप्शन तो आपने कंफर्म कैंसिल कर दी, इन दोनों में आपको फिर भी कंफ्यूजन रह गया, नहीं पता लग रहा डायरेक्ट, तो कम से कम एक का ही तो ब्लड ट्री बनाना पड़ेगा आप लोगों को, या तो इसका बना लो इससे आंसर आ जाए जब तो ठीक है, नहीं तो ये आंसर, और इसका बनाओगे इससे आंसर आ जाए जब ये ऑप्शन, नहीं तो ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो कम से कम ब्लड ट्री तो कम बनाने पड़ेंगे ना एटलीस्ट, अगर पूरा भी नहीं कर पाओगे, कुछ भी काट पाओगे तो। सर सी कैसे हुआ बता देते हैं, देखो सी कैसे हुआ, देखो क्यू स्टार डब्लू दिया हुआ है, तो स्टार का मतलब क्या है, भाई है पहले वाला, तो क्यू डब्लू का भाई हो जाएगा, क्यू डब्लू का भाई हो गया। फिर बोला कि डब्लू डॉलर एन, तो डब्लू डॉलर डॉलर का मतलब क्या है, माँ है, तो डब्लू माँ है किसकी, एन की, तो डब्लू माँ हो गई एन की। तो बताओ डब्लू और क्यू में भाई बहन का रिश्ता हुआ कि नहीं हुआ, तो डब्लू क्यू की बहन हुई कि नहीं हुई, तो बस ये आंसर हो गया। सर बी में भी डायरेक्ट रिलेशन है, बी में तो डायरेक्ट रिलेशन होने से होता क्या है, बी में वैसे ही कैंसिल हो गया ना, जेंडर ही नहीं पता इसका, तब ये कैंसिल हो गया जेंडर से, तभी मैंने बोला है पहले जेंडर से देखो, फिर जनरेशन से देखो, फिर कोई डायरेक्ट रिलेशन मिल जाए तो उससे देख लो, ठीक है। चलो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। तो वही कोडेड Blood Relation इतना ही था हमारा, कोडेड Blood Relation था, इसमें जितनी भी ट्रिक हो सकती थी आ गई। इसी लेवल का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि आप लोगों को मतलब कोडेड Blood Relation में भी एक पैराग्राफ बना के दे दिया उटपटांग सा, वो नहीं होगा कभी भी। ठीक है, Blood Relation में मैंने आप लोगों को रिलेशन से समझा दिए थे। ठीक है, एक बार मैं पुराना थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ आप लोगों को। Blood Relation का ये हमारा क्लास वन स्टार्ट हुआ था यहाँ से। तो ब्लड ट्री हमने बनाए थे। तो ब्लड ट्री बनाने के लिए जो जो रिक्वायरमेंट होती है वो समझाया था मैंने कि मैं फीमेल को कैसे बनाना है, मेल को कैसे बनाना है, जनरेशन ऊपर नीचे कैसे जाती है। उसके बाद में इस तरीके से मैंने बहुत सारे रिलेशंस आपको बताए थे। फिर कुछ कंफ्यूजिंग रिलेशंस जो होते हैं उनके बारे में हम लोगों ने अच्छे से चर्चा की थी। ठीक है, और फिर कुछ सिंपल क्वेश्चन से हम लोगों ने स्टार्ट किया था और उसके बाद में हम चलते हुए आ गए थे किसके ऊपर, कोडेड वाले Blood Relation के ऊपर। और अब फिर से कोडेड को छोड़ के हम कहाँ आ रहे हैं, Blood Relation की क्लास थ्री पे आ रहे हैं, जहाँ पे सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। फिर से वही बेसिक वाले, कोडेड नहीं है इसके अंदर, लेकिन कुछ पैराग्राफ टाइप के क्वेश्चन है वो हमें करने हैं। लेकिन सबसे पहले कुछ सिंपल क्वेश्चन से ही शुरुआत करते हैं फिर से। तो आप सभी के सामने पहला प्रश्न है, करिएगा। Blood Relation में पीढ़ी चार्ट बताओ, बता तो दिया। पीढ़ी ऊपर जाते हैं तो बढ़ती है, नीचे जाते हैं तो नीचे वाली पीढ़ी में आते जाते हैं। बाकी क्वेश्चन सोल्व करने के लिए आपको जो भी रिक्वायर्ड चीजें मैं ऑलरेडी सारी चीजें करा चुका हूँ। फटाफट इसका ब्लड ट्री बनाओगे सारे लोग, फिर चेक करना कि जैसा आपने बनाया है वैसे, जैसा मैं बनाऊंगा वैसा ही बनाएंगे आपका भी। बना लिया गया खूनी रिश्ते का पहला प्रश्न आज की क्लास का। काफ़ी लोग धीरे धीरे आ रहे हैं और कुछ लोग आके जा भी रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। हाँ जी, चलो ऑप्शन ई आ रहा है। चलो क्वेश्चन में बोला गया D is father of A, D is father of A, D is married to P, D की शादी हो गई भाई पी की से, तो पी फीमेल होगी और ये एक कपल हो गया हमारा। P is mother of J, P J की मदर है, पी जे की मदर है। तो बताओ ये आपस में भाई बहन हुए कि नहीं हुए? एक ही कपल के बच्चे हैं तो भाई बहन होंगे, लेकिन कौन भाई है कौन बहन है हमें नहीं पता। P has only one daughter, P के एक ही डॉटर है। जब भी ऐसे ओनली शब्द आए ना तो आप लोग ऐसे कपल के ऊपर लगा दिया करो ओनली वन डॉटर, भूल मत जाना कि इनमें से सिर्फ एक ही डॉटर होगी, इन दोनों में से ज्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। फिर बोल रहा है J is married to U, J की जो शादी हुई है वो यू के साथ हुई है, तो जे और यू एक कपल हो गए। फिर बोला यू एल का पुत्र है, तो यू एक तो मेल है, इसका मतलब पुत्र है, तो ये फीमेल हो जाएगी, और यू किसका पुत्र है, एल का पुत्र है। अब आप लोगों ने ये एक्स्ट्रा में लिख लिया था, अगर हम लोग पढ़ के ही इसको छोड़ देते तो हम भूल सकते थे ये वाली बात, और हम लोग इसका जेंडर डिफाइन नहीं कर पाते। लेकिन क्वेश्चन ने ध्यान से बोलना, ओनली वन डॉटर है, किसके, पी के। पी के एक डॉटर है तो ये बचा हुआ क्या होगा, बेटा होगा कि नहीं होगा, बताओ भाई। तो ऐसे जो वर्ड्स होते हैं ना, ओनली वन डॉटर वन, इस तरीके के वर्ड्स का भी आपको ध्यान रखना है। ब्लड ट्री सबको समझ में आ गया क्या? पहले मुझे एक बार आप लोग बताएं, सभी लोगों के ब्लड ट्री समझ में आ गया? उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलो बहुत अच्छी बात है। फिर तो रिश्ता देख लेते हैं क्या है। How is J related to L, J L का क्या लगता है? तो देखो एल का बेटा यू है, यू की वाइफ है ये, तो जे एल की क्या लगेगी, पुत्र वधु है कि नहीं है, डॉटर इन लॉ है कि नहीं है? तो अभी हिंदी में ही ऑप्शन है तो पुत्र वधु, इंग्लिश में लिखा होता तो डॉटर इन लॉ, ठीक है, अगर इंग्लिश में लिखा होता तो। उम्मीद करता हूँ डायग्राम समझ में आया होगा सभी लोगों को, भूलना नहीं है कोई भी इंफॉर्मेशन किसी की भी, ओनली वगैरह वाली भी। सेम इसी के ऊपर बेस्ट दूसरा क्वेश्चन है, इसमें ट्री बनाने की हमें जरूरत नहीं है, पिछले वाला ट्री ही यूज करेंगे। क्वेश्चन पूछ रहा है ए का यू से क्या संबंध है, how A related to U, A का यू से क्या संबंध है, ठीक है, ठीक है। तो how A related to U, A क्या लगता है भाई यू का, देखो ए ये रहा और यू ये रहा, तो ए यू का क्या लगता है, ए यू का क्या लगता है, ब्रदर इन लॉ है कि नहीं है? देखो भाई इन लॉ समझा रहा हूँ भाई यहाँ पे, ए की सिस्टर है जे और उसका पति है ये, यानी कि ये ए के जीजा है, यानी कि आपस में ब्रदर इन लॉ हुए कि नहीं हुए, ब्रदर इन लॉ हो गए ना, तो ब्रदर इन लॉ, ठीक है भाई, समझ में आ गया। लास्ट वाला पॉइंट बताएं, कौन सा वाला लास्ट वाला पॉइंट, ये ए वाला, अ, पंकज जी ए वाला, देखो ए वाले में ऐसे था, इसने ऐसे बोल दिया था पी की केवल एक पुत्री है, P has only one daughter, यानी कि बाकी अगर कोई बच्चा होगा तो वो डॉटर नहीं होगी, क्या होगा, सन होगा, ठीक है। डॉटर एक ही है, इसका मतलब ये नहीं है कि सन नहीं है, डॉटर एक ही है इसका मतलब ये नहीं है कि सन नहीं है, ठीक है। तो डॉटर तो जे हो गई, जे अगर डॉटर होगी तो बचा था ए, ए का जेंडर हमें नहीं पता था, तो ओनली एक ही डॉटर हो सकती है, तो बचा हुआ क्या होगा, बेटा ही होगा, सन ही होगा, इसलिए ए मेल बना दिया।
तो इसका आंसर हो गया ब्रदर इन लॉ। चलो इन लॉज के ही इसमें आंसर आएंगे सारे के सारे, मैं इन लॉज को अच्छे से और समझ में आ जाए इसलिए ये सारे क्वेश्चन लेके आया हूँ। चलो आप सभी लोग इसका ब्लड ट्री बनाओ एक बार, फिर मैच करना मेरे से। अरे जेंडर तो डिफाइन नहीं है, मैं ऐसे बोल देता हूं कि ये ए बंदा है, इसके दो हैं और ये बेटी है। अब मैं इसके बोल दूं ए के केवल एक बेटी है, तो इसकी संतानें तो दो है ना, तो एक बेटी तो सी हो गई, तो बचा हुआ बेटा ही होगा। प्रवेश बनाओ भाई, इसका बनाओ। हो गया, चलो बनाते हैं फिर। A and Y are brothers of K, A और वाई भाई हैं के के, तो आपस में ही भाई होंगे, तो के का, के का जेंडर नहीं पता। Y is son of P, Y जो है वो पी का बेटा है, ठीक है। Y son of P and S, तो पी और एस के बेटे बेटी हैं, तो ये पी और एस कपल हो गया, लेकिन कौन सा मेल कौन सा फीमेल हमें नहीं पता, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं, P is daughter of X, ओ भाई साहब पी डॉटर हो गई है, ये लो, तो ये मेल हो गया, लेकिन ये तो डायग्राम ऊपर चला गया, तो थोड़ा सा नीचे बनाना पड़ेगा, ठीक है। बोला A and Y are brother of K, A and Y are brother of K, ये दोनों भाई हैं किसके, के के। उसके लिए Y is son of P and S, तो ये जो तीनों के तीनों बच्चे हैं ना, वो पी और एस एक कपल है, उसके बच्चे हैं तीनों के तीनों, तो ये एक लाइन से पता लग जाएगा भाई तीनों के तीनों इन्हीं के बच्चे हैं। आगे देखना, P is daughter of X, P daughter है तो इसका मतलब ये मेल होगा, और किसकी डॉटर है, एक्स की डॉटर है, ठीक है। फिर बोला गया M is father in law of S, M is father in law of S, तो फादर इन लॉ क्या होता है, पति या पत्नी का पिता। तो देखो एस का फादर इन लॉ कौन होगा, एस की वाइफ हो गई पी, पी का पिता होगा कि नहीं होगा, तो इसका मतलब एस का हस्बैंड या वाइफ होगा। तो बोला है M is father in law, तो एम क्या है, मेल है, तो ये फीमेल हो जाएगी, और ये पूरा एक क्या है, कपल है। उसके बाद बोला Q is son of X, Q son है एक्स का, तो क्यू पी का भाई होगा कि नहीं होगा, भाई एक्स की बेटी है तो इधर ऐसे बनाने के बजाय ऐसे बना दो, क्यू का भाई होगा। किसी इसका डायग्राम ये ऐसा बना है, किसी को इस डायग्राम में डाउट?
ठीक है, तो ये अच्छे से हमारा बन गया। फादर, ये समझ में आ गया ना। अगर किसी का आपको बनाना है, फादर इन लॉ बनाना है, तो उसका हस्बैंड या वाइफ देख लो, उसका माता पिता में से किसी को बना दो, ठीक है। तो ये डायग्राम बन गया। अब इसके ऊपर बेस्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके ऊपर बेस्ट पहला क्वेश्चन है, यदि जे एक्स का भाई है, if J is brother of X then how J related to Q. J is brother of X, X का भाई और दे दिया, कौन है एक्स का भाई? जे एक्स का भाई है। If J is brother of X then J Q से किस प्रकार संबंधित है? How J related to Q. J Q का क्या लगता है? देखो भाई, जे क्यू का क्या लगता है बताओ? अंकल लगेगा कि नहीं लगेगा? एक तो ऊपर वाली पीढ़ी में और खुद के माता पिता तो है नहीं। ऊपर वाली पीढ़ी में अगर खुद के माता पिता नहीं है, माता पिता के जितने भाई बहन होते सारे अंकल आंटी, तो अंकल लगेगा कि नहीं लगेगा? अंकल लगेगा। तो ये हो गया अंकल, ठीक है। मतलब सीधी सी बात है, ज्यादा वैसे मत देखना कि अंकल में चाचा है, ताऊ है, मामा है, क्या है, इतना देखने की जरूरत नहीं है। आप देखो ऊपर वाली पीढ़ी में है और मम्मी और पापा में से किसी का भाई बहन या फिर ऐसा कुछ है तो वो अंकल है, बस बात खत्म, ठीक है जी। चल नेक्स्ट क्वेश्चन, उसी के ऊपर क्वेश्चन आधारित है। How Y related to M, Y M से कैसे रिलेट करता है? How Y related to M, Y M का क्या लगता है भाई? दो पीढ़ी नीचे है कि नहीं ये बताओ? दो पीढ़ी नीचे है, दो दो पीढ़ी नीचे ग्रैंडसन लगेगा कि नहीं लगेगा? दो पीढ़ी नीचे है ग्रैंडसन लगेगा, और मेल है तो grandson, grandson. How K related to Q, K Q से कैसे रिलेट करता है? के क्यू का क्या लगता है? कहां चला गया भाई? हाँ, के क्यू का क्या लगता है बता सकते हो आप? के क्यू का क्या लगता है बता सकते हो? के का जेंडर पता है आपको? नहीं पता है तो देखो कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है। अगर जेंडर नहीं पता है, आइदर और होता तब हम लोग देखते हैं, आइदर और है ही नहीं इसके ऑप्शन में, तो ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। लास्ट क्लास के अंदर हमारे कुछ क्वेश्चंस चल रहे थे जिसके अंदर स्पेशली हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन किए थे इन लॉज वाले, है ना। कुछ क्वेश्चन किए थे जिसमें इन लॉज का जिक्र था और इन लॉज के जो रिलेशंस थे वो हम लोगों ने अच्छे से समझने की कोशिश की थी और उसके कुछ क्वेश्चंस करवाए थे। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे मैं बताऊं तो ये सब किया था हम लोगों ने, ठीक है। कोडेड नहीं, कोडेड नहीं, एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ ये जैसे ये तो हो गया, हाँ ये क्वेश्चन ये थे जैसे इसमें डॉटर इन लॉ का रिलेशन था, इस तरीके से हमने ये प्रश्न किए लिए थे। और लास्ट जब ये हमारा क्वेश्चन चल रहा था तब थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी। किन किन स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन हो गया? अब तो ये मिटेगा भी नहीं। हो गया लगभग होने का क्या मतलब होता है? इतने कम लोग कैसे हैं भैया आज? हम्म, इस क्लास में इतने कम लोग कैसे हैं? खूनी रिश्तों से बोर हो गए क्या तुम लोग? हैं, खूनी रिश्तों से बोर तो नहीं हो गए हो? ऑफलाइन देखते हैं, चलो अच्छी बात है। कुछ लोग इंटरव्यू का पूछ रहे, लिंक दे देंगे आपको जब भी होगा। चलो यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है। जैसे जैसे ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं पजल टाइप के क्वेश्चन, उनमें सीक्वेंस वाइज छोटी छोटी चीज़ों को सुलझाते हुए चले जाना है, ठीक है, सुलझाते हुए चले जाना है। नोटिफिकेशन तो हो सकता है नहीं आया होगा, कोई बात नहीं, अभी आ जाएंगे सभी लोग, अभी चला गया होगा notification. All the person mentioned belong to the one family, सारे के सारे लोग वन फैमिली की बात कर, क-, हैं। वन फैमिली का मतलब मैंने कल समझाया था, दोबारा से तो बताने की जरूरत नहीं है ना। वन फैमिली का मतलब मैंने समझाया था जो लास्ट क्लास थी उसके अंदर, तो उसी हिसाब से वन फैमिली ही लेके चलना है, ऐसे नहीं कि कुछ भी आप लोग लेके चल रहे हो। देखो भाई, Z is the only sibling of Y, only बोला है भाई, ठीक है। सिबलिंग का मतलब सहोदर का मतलब, जो यहाँ पे सहोदर है, सहोदर का मतलब आपस में भाई बहन हो सकते हैं, लेकिन ये नहीं पता कौन भाई है कौन बहन है, इस तरीके की कोई भी चीज़ नहीं पता है। साउंड तो आ रहा है ना? हाँ ठीक है। तो बोला गया जेड और वाई सहोदर है, तो सहोदर होने का मतलब क्या है? ए, इसको इधर ही बनाता हूँ मैं। जेड और वाई आपस में क्या है? भाई बहन है, लेकिन कौन भाई है कौन बहन है हमें बिल्कुल भी नहीं पता। लेकिन बोला Z is the only sibling of Y, क्या इनके और भाई बहन हो सकते हैं? बताओ।
नहीं हो सकते ना, ओनली बोल दिया है एक एक पॉइंट को पर ए, मतलब जब पजल वाला टाइप का जो क्वेश्चन होता है ना ब्लड का, इसमें थोड़ा ध्यान से देखना होता है, एक एक पॉइंट को पकड़ना होता है, क्योंकि उन्हीं में बहुत सारी चीजें छिपी होती है। तो Z is the only sibling of Y, ठीक है। तो यहाँ पे इस ओनली को आपको लिखना पड़ेगा, Z only sibling of Y. ये आप पेपर में लिख देना थोड़ा सा साइड में, ताकि आप लोगों को ना क्वेश्चन दोबारा नहीं पढ़ना पड़े और आप भूलो नहीं ये चीज़ है। तो ये साइड में आप अगर रफ शीट के साइड के अंदर ये लिख सकते हैं। आगे देखो, बना मैंने ये दिया, who has only one daughter, ठीक है, who has only one daughter, who किसके लिए आता है, सेकंड पर्सन के लिए आता है, यानी कि यहाँ सेकंड पर्सन कौन है, वाई है, तो वाई के सिर्फ एक डॉटर है, वाई के सिर्फ एक डॉटर है, तो डॉटर को सर्कल में बनाऊंगा मैं, डॉटर है तो। अब मुझे एक बात बता दो आप लोग, ओनली वन डॉटर होने का मतलब ये थोड़ी है कि इसके सन नहीं होगा, सन और हो सकता है। कई लोग बोल देते हैं कि हमारे तो इकलौती बेटी है, तो इकलौती बेटी है, बेटा भी और हो सकता है, उसको सेंस में मत लेना। हम लोग कई बार लोकल लैंग्वेज जो हम लोग घर पे लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं उसका मतलब हम लोग गलत निकाल लेते हैं। तो उसी तरीके से इसने यहाँ पे लिखा कि who has only one daughter, तो कुछ लोग ये समझ लेंगे कि इसका भाई तो हो, मतलब ये जो लड़की है इसका भाई तो होगा ही नहीं, क्योंकि इस ये इस ये तो एक इकलौती बेटी है, इकलौती बेटी है, वाई के बेटा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे साइड में लिख देना, वाई के नीचे लिख देना ओनली वन डॉटर, लेकिन इसका भाई हो सकता है, ठीक है, सिर्फ एक डॉटर हो सकती है। आगे बढ़े हम, M is married to N, M की शादी एन से हुई है, ये लो एम की शादी एन से हुई है, तो एम और एन होंगे, लेकिन कौन पति है कौन पत्नी है हमें नहीं पता है, कौन पति है कौन पत्नी हमें नहीं पता है, लेकिन दोनों कपल हैं ये पता है, तो इनकी शादी करवा दी यहाँ पे। O is grand child of Y who is not in the same generation as M. ये बोल रहा है कि O is grand child of Y, O Y का ग्रैंड चाइल्ड है। अब कुछ लोग क्या करेंगे, वाई की बेटी का बेटा या बेटी बना देंगे ओ को, ठीक है। देखो कुछ लोगों का ये सोचना हो जाएगा कि वाई की एक बेटी है और उसी बेटी का क्या बोल रहा है ये ग्रैंड चाइल्ड बोल रहा है, तो ये ओ उसी बेटी का बेटा या बेटी कुछ और होगा, लेकिन नहीं, कोई जरूरी थोड़ी है ग्रैंड चाइल्ड वाई की बेटी का ही बेटा बेटी हो, वो तो ग्रैंड चाइल्ड होगा ही होगा। लेकिन ये जो ओ ग्रैंड चाइल्ड है, ये ये जो लड़की है यहाँ पे, इसके भाई का भी तो बेटा हो सकता है या बेटी हो सकती है वो, तो वाई का ग्रैंड चाइल्ड है लेकिन ये नहीं पता कि इसी लड़की का बेटा है या बेटी है, तो साइड में लिखना है कि वाई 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 के नीचे एक पीढ़ी आ जाएगी, जो भी होगा लड़का या लड़की होगा, और उसका बेटा या बेटी ग्रैंड चाइल्ड बोला है, O, ठीक है। O is grandchild of Y, आगे बोला who is not in the same generation as M. Who किसके लिए आता है? हमेशा सेकंड के लिए आता है। तो एम और एन वाली जनरेशन में कौन नहीं आएगा? वाई नहीं आएगा इस जनरेशन के अंदर, तो लिख दिया मैंने, ठीक है। O is grandchild of Y, who second person के लिए, तो वाई के लिए बोल रहे हैं। Y is not in the same generation as M, या तो नीचे आएगा या ऊपर आएगा, देखते हैं। L is aunt of O. अब देखो अंट का जो रिलेशन होता है ना, वो आप इतना अच्छे से डिफाइन ऐसे जल्दबाजी में नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अंट का बहुत सारे, आंटी का बहुत सारा मतलब होता है। तो साइड में इस लाइन को लिख देना। ये देखो बड़ा प्रश्न है और मेंस टाइप में आता है। L is aunt of O, तो ये साइड में आप लोगों ने एक पॉइंट को मेंशन कर दिया। आगे बढ़ते हैं। N is mother in law of V, N जो है वो mother in law of V है। तो इसका मतलब सबसे पहले तो ये निकल के आया कि एन क्या है, एन फीमेल है, तो एम क्या होगा, मेल होगा। तो इस कपल का पता चल गया। अब N is mother in law of V, M V की मदर इन लॉ है। अब देखो एन, एन इस कपल का कोई बेटा या बेटी होगा, कोई भी हो सकता है वो बेटा बेटी, ठीक है। उसकी शादी किससे हुई होगी, वी से हुई होगी, तभी तो ये मदर इन लॉ बनी है। तब यहाँ क्या बेटा बेटी आएगा वो हमें नहीं पता, लेकिन इस तरीके से बनेगा। आगे बढ़ते हैं। V and Z are sister in law of each other, V और जेड सिस्टर इन लॉ है भाई, ठीक है। तो वी और जेड को अगर सिस्टर इन लॉ बनाना तो जेड क्या होगा बताओ, जेड कैसे सिस्टर इन लॉ बनेगी? जेड और वाई के और कोई भाई बहन हो सकते हैं क्या? याद करो, एक एक पॉइंट समझते हुए जाना है। जेड और वाई के और कोई भाई बहन हो सकते हैं? देखो याद रखना है, जेड हैज ओनली सिबलिंग्स, नहीं हो सकते हैं। तो अब अगर जेड की सिस्टर इन लॉ बनाना है तो और कोई भाई बहन तो सेम जनरेशन में क्या हो सकता है? ये बोला है V and Z are sister in law of each other, तो जेड फीमेल तो होगा ही होगा। अब वी को सिस्टर इन लॉ बनाना है तो वी यहीं पे आएगा और वी इसकी भाभी बन जाएगी। बताओ ये किसको किसको समझ में आ गया? और वी लड़की है तो वी की शादी वाई से हुई है तो ये एक कपल बन जाएगा, ठीक है। जैसे ये यहाँ पे बना, वी यहाँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो ये दोनों डायग्राम मर्ज हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? तो वी तो क्या हो गया, फीमेल हो गया, और यहाँ वाई आएगा तो वाई मेल हो गया, और इसके नीचे वाई की एक क्या है, बेटी है, ठीक है। एक सेकंड रुकना यार, ठीक है। वाई की बेटी है एक, और वाई की जो सिस्टर है वो क्या है, जेड है, तो वाई की सिस्टर है जेड। और समझ में आ गया? तो ये यहाँ से अपने को लिखने की जरूरत नहीं है। दो डायग्राम बनाए, दोनों को मर्ज कर दिया, ठीक है। ये आप मिटा सकते हो या फिर अलग से मर्ज तो करना पड़ेगा, लेकिन मैं यहाँ पे लिखा रहने देता हूँ आपके रेफरेंस के लिए, आगे के लिए। तो इतना समझ में आ गया।
अब आगे चलते हैं। कितने मेंबर हैं टोटल, ध्यान रखना है, ऑल द पर्सन जितने भी सारे बोला गया है वो सारे के सारे लोग हैं। तो ये इतना डायग्राम तो हमारा बन चुका है। अब आगे आ जाओ, L is aunt of O, तो अभी तक ओ की कोई बात नहीं हुई है तो वो भी नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं फिर। अब sister in law of each other, S is married to R but not female, S is married to R. अब एस और आर तो कहीं कोई है ही नहीं अभी तक, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ S is married to R, S की शादी हुई है आर से, ठीक है, but not a female. S क्या नहीं है, फीमेल नहीं है, ठीक है, एस फीमेल नहीं है तो क्या होगा, मेल होगा, और ये क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी। तो ये एस और आर एक कपल है, ठीक है। अब इसके बाद मैं इनको और आगे मर्ज करना बताऊंगा। इतना बताओ किस किस को इस यहाँ तक किसी को दिक्कत है तो बताओ, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, धीरे धीरे समझना है। सिस्टर इन लॉ वाला नहीं समझे, ठीक है बता देंगे। और कुछ इसके बाद में इनको और आगे कैसे करना है वो मैं बताऊंगा, लेकिन इतना ही नहीं समझ में आएगा तो फिर आगे का कोई मतलब नहीं है। आंटी वाला करेंगे अभी, एल और ओ आया नहीं है ना अभी, यहाँ ओ आया है तो आंटी वाला भी करेंगे, ओनली वन डॉटर है वो भी करेंगे, सारी चीजें करेंगे। देखो ध्यान से समझना भाई। अब आपके पास में इतना बनने के बाद में, ये पूरा रिपीट कर दूंगा मैं, जिनको नहीं समझ में आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है। इतना समझ में आने के बाद में ये आपको समझना है। देखो कुछ लोग बोल रहे थे सर रिपीट वर्ड समझ, लाइव क्लास के तो मतलब होता है कि आपकी सुनूं थोड़ी बहुत, ठीक है, इसलिए बार बार मैं बताता हूँ। अब आप जब इतना आपने इजीली कर लिया, इसके बाद जो बच गया वो इन्फॉर्मेशन देखो क्या क्या बच गई। L is aunt of O, ठीक है, तो एल इसके ऊपर वाली पीढ़ी में आएगा कि नहीं आएगा बताओ? जो ओ के इस वाली पीढ़ी में आएगा वो एल, लेकिन हमें नहीं पता एल कहाँ आएगा, लेकिन एल आएगा इससे ऊपर वाली पीढ़ी के अंदर ही आएगा, ठीक है, लेकिन आंट है, ठीक है, तो एल इसके ऊपर वाली पीढ़ी के अंदर आएगा, ठीक है। और इसको बोला कि वाई के सिर्फ एक ही डॉटर है, तो डॉटर और नहीं हो सकती वाई की। और आपको क्या पता है, एस और आर एक कपल है। इन तीन इंफॉर्मेशन के अलावा अब चौथी इंफॉर्मेशन कुछ बची नहीं है। तो इन तीन को देखा तो संभावनाएं क्या क्या बनती हैं कि ये ओ इसका ही बेटा बेटी हो जाए, तो मैं मान लेता हूँ, मान लो ओ इसका ही बेटा बेटी हो गया, एक बार ऐसे ही मान लिया मैंने कि ओ इसी का हो गया, इस बेटी का, तो ये बेटी कौन होगी, आर होगी कि नहीं होगी?
ये बेटी कौन होगी, आर होगी, क्योंकि इसका शादी होना बहुत जरूरी है। अगर इसका हो जाएगा और कोई संभावना तो है नहीं, क्योंकि भाई की संभावना अभी तक हमें पता नहीं चली है। तो हम अब जब अनिश्चितताएं बढ़ जाती है तो हमें संभावनाओं पे काम करना पड़ता है ऐसे क्वेश्चन के अंदर, जब एग्जैक्टली कुछ नहीं पता लग रहा हो, ठीक है। तो मैंने बनाया इसको आर, इसको एस, क्योंकि बेटा या बेटी ये ओ होने के लिए शादी होना जरूरी है, और शादी हुआ हुआ कपल मेरे पास क्या है, सिर्फ यही है, और वाई का वो क्या है, ये बोला है कि ग्रैंड चाइल्ड है, तो इसलिए ये कर दिया मैंने, ठीक है। अब ये वाली इंफॉर्मेशन भी काम में आ गई। अब बोला L is aunt of O, L O की आंट है, ठीक है। अब ओ के माता पिता तो ये हो गए, आंट का मतलब इस वाली जनरेशन में आना चाहिए, ठीक है, इस वाली जनरेशन में आना चाहिए। अब बताओ क्या एल आर की बहन हो सकती है? एल जो है आर की बहन हो सकती है? नहीं हो सकती, क्योंकि वाई के तो सिर्फ एक ही चाइल्ड है। तो आर क्या होगी, ये जो है ना इसकी बहन होगी, यानी बुआ हो जाएगी इसकी, इसके पिता की बहन हो जाएगी ये जो ओ है। तो आर कहाँ आ जाएगी, आर नहीं, ये जो एल की बात कर रहा हूं मैं, एल यहाँ पे आ जाएगा, एल एस की सिस्टर हो गई, ठीक है। ओ का जेंडर पता चला आप सभी लोगों को? बताओ ओ का जेंडर पता चला? नहीं पता चला तो नहीं पता चला, पता भी नहीं चल पाएगा किसी भी तरीके से, ठीक है। तो ये आपका फाइनल डायग्राम है आपके सामने। अब देखो जब ऐसे पजल वाले क्वेश्चन आते हैं तो आपको एक बात समझनी है कि एक एक पॉइंट को सुलझाते हुए चलना है और हर चीज को सोचते हुए चलना है। लास्ट में जब अनिश्चितताओं में मतलब संभावना पे काम करना है, एग्जैक्टली आपको ये नहीं पता चलेगा कि ये आर ही होगा, लेकिन आपके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है, आपको वाई का एक ग्रैंड चाइल्ड भी करना है। तो इसका मतलब वाई के किसी बेटा या बेटी की शादी होनी बहुत जरूरी है, और इससे ज्यादा मेंबर भी नहीं हो सकते फैमिली में, क्योंकि जो दिए हुए हैं वही मेंबर है एक फैमिली के, दूसरी फैमिली में जा नहीं सकते। तो फिर वाई का इसी संभावना से बनेगा। आई जेड की बेटी भी हो सकती है, एल जेड की बेटी भी हो सकती है। हम्म, मतलब आप क्या बता रहे हो कि ओ के लिए बोल रहे हो आई आंटी, तो आप ये बोल रहे हो कि ओ के, ओ के दादा की बहन, ओ के दादा की बहन, यानी कि आपके दादा की बहन की बेटी को आप आंटी मान रहे हो, एक फैमिली हुई। आपके दादा की बहन की बेटी एक फैमिली हुई।
अब मैं एक चीज़ बता देता हूँ, मतलब इसको तो मैं एक बार रिपीट कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे जो बड़े पजल टाइप वाले क्वेश्चन होते हैं ना, जो मेंस टाइप के क्वेश्चन होते हैं, इनको मैं बता देता हूँ आप लोगों को, इनकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। जो आइडियाज़ मैं इसके अंदर अप्लाई कर रहा हूँ ना, जिस तरीके से मैं मर्ज कर रहा हूँ, जो लास्ट में संभावना की कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस से करना पड़ेगा। और कभी भी इनको जल्दबाजी में सीखने की मत कोशिश करना। पहले दिन ये प्रयास मत करना कि सर मैं एक मिनट में पूरा क्वेश्चन लगा दूंगा, पहले दिन कभी ये प्रयास नहीं करना है। आपको पहले एक एक लाइन को सुलझा सुलझा के समझना है, आपको पता तो चले कि लैंग्वेज क्या बोलना चाह रहा है और मैं कौन सी चीज से क्या सोच के कैसे डायग्राम बना रहा हूँ, ये समझ लो, स्पीड अपने आप बनने लग जाएगी धीरे धीरे। ठीक है, चलो अब मैं दोबारा से आपको एक क्वेश्चन रिपीट कर देता हूँ। देखो मेरे पास में सबसे पहले था Z is only sibling of Y, इस ओनली का बहुत बड़ा रोल है भाई, तभी हम लोग ये डायग्राम मर्ज कर पाए, नहीं तो ये सिस्टर इन लॉ बना ही नहीं पाता मैं। ठीक है, तो Z is the only sibling of Y, तो जेड और वाई आपस में भाई बहन है, मुझे नहीं पता था क्या थे क्या नहीं थे, फिर आगे बढ़ा मैं। ठीक है, who has only one daughter, Z के सिर्फ एक ही बेटी है, दूसरी बेटी नहीं हो सकती। M is married to N, M की शादी एन से हुई है, ठीक है, तो एम और एन को मैंने कपल बना दिया था। ठीक है, O is grandson of Y, तो ओ को ग्रैंडसन यहाँ पे बनाया था। एक सेकंड एक सेकंड, ग्रैंड चाइल्ड सन नहीं है, ग्रैंड चाइल्ड, तो जेंडर नहीं पता चला। हु इज नॉट, क्या बोला, who is not in the same generation as M, वो एम की जनरेशन में नहीं है, तो वो भी मैंने लिख दिया। L is aunt of O, तो मैंने इधर लिख दिया था इसको। N is mother in law of V, तो एन को मदर इन लॉ बोला, इसका मतलब ये फीमेल, तो इसका जेंडर मेल पता चलेगा, तो ये कपल है पूरा का पूरा एक। और मदर इन लॉ है इसलिए वी इसका क्या हो, वी क्या हो गई, इसके बेटा या बेटी की वाइफ या हस्बैंड होगा। तो मैंने इस तरीके से इसको बना दिया था। उसके बाद में देखो V and Z are sister in law. अब देखो वी और जेड को इन्होंने सिस्टर इन लॉ बोला, ठीक है, तो इसका मतलब वी की शादी होगी किसी से, वाई से हुई है, ठीक है, वो यहां से पता चला हमें बाद में, बाद में जब क्वेश्चन ने आगे जाके बोल दिया, ठीक है। तो सिस्टर इन लॉ होने के लिए एम और एन की तो और आ, क्या बोलते हैं, मतलब एम और एन की यहाँ पे क्या बोला था इसने, who has only one daughter, तो वाई की अकेली डॉटर है, तो वी और वाई को क्या बताया था मैंने, हाँ वाई और जेड का दिया था ना रिलेशन, सॉरी एक बार लिखे हुए कि मैं अंदर नहीं समझ में आ पाएगा, दोबारा से लिखना पड़ेगा, लेकिन मैं ऐसे समझाने की कोशिश कर देता हूँ। वाई और जेड को बोला था ओनली सिबलिंग, ठीक है, तो वाई और जेड के तो भाई बहन नहीं हो सकती और, ठीक है ना, इसीलिए ये इसकी वाइफ हो जाएगी, तभी जाके वो सिस्टर इन लॉ होंगे। आगे बढ़ा मैं, ठीक है, ये हो गया। S is married to R, S married to R और ये फीमेल नहीं है तो इसका मतलब ये फीमेल नहीं है तो मेल हो जाएगा और इसका एक कपल हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में इसको और इस डायग्राम को मर्ज किया मैंने। मर्ज करने के बाद में ये यहाँ से मर्ज हो गया वाई से, ठीक है, वी यहाँ पे था, वाई यहाँ पे था। इसके बाद में ये जो दोनों कपल थे ना, ये मैंने संभावना के ऊपर काम किया कि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, उसके हिसाब से मैंने कर दिया। किसको क्या बना सर, वाई एम की जनरेशन में नहीं आ, आएगा तो कहाँ आ रहा है, एम ऊपर है, वाई नीचे की जनरेशन में। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं पूरा मिटा के दोबारा बनाऊं इसको, क्योंकि ऐसे तो मैं कितना भी एक्सप्लेन कर दूंगा कंफ्यूजिंग हो चुका है, क्योंकि बन चुका है ये। कितने लोग चाहते हैं दोबारा बताऊं पूरा? जो चाहते मैं यस नो में समझ ही नहीं पाता हूं, मना कर रहे हो। जो लोग चाहते हैं रिपीट करूं वो ए लिखो, ए चैट में। मैं बहुत लोग हैं, क्या हो गया यार, समझ क्यों नहीं आ रहा? थोड़ा बहुत होमवर्क करके आया करो। अब कुछ लोगों को बोरिंग लगेगा, लेकिन यार सबको समझाना और सबको साथ में लेके चलना बहुत ज़रूरी है। आप ऐसे नहीं बोल सकते सर रिपीट कर रहे हो, ठीक है ना। लाइव क्लास का फिर कोई मतलब नहीं निकलेगा अगर ऐसे नहीं पढ़ेंगे तो। देखो क्वेश्चन बोल रहा है all the person mentioned belong to the one family, एक फैमिली से बिलोंग करते सारे सारे। Z is the only sibling of Y, यानी कि जेड वाई का ओनली सिबलिंग है, मतलब जेड और वाई आपस में भाई बहन है। क्या जेड और वाई के और कोई भाई बहन हो सकते हैं? नहीं हो सकते, ओनली सिबलिंग। तो जेड वाई आगे लिख देना ओनली सिबलिंग, ठीक है, कोड भाषा में अपने पेपर के ऊपर, ताकि आपको याद रहे। आगे देखो, who has only one daughter, Y के लिए बोल रहा है कि वाई के सिर्फ एक ही डॉटर है, तो वाई के एक डॉटर है, लेकिन ओनली वन डॉटर, तो वाई के बारे में लिख देना यहाँ पे ओनली वन डॉटर, ठीक है। आगे बढ़े, आगे क्वेश्चन बोला M is married to N, M की शादी एन से हुई है, एम और एन एक कपल है, लेकिन मुझे जेंडर नहीं पता इनके किसी के भी। चलो, O is grand child of Y, तो इसको नहीं मानना है, एक बार साइड में लिख देना O is grand child of Y. मैं देखो सीधा यहाँ पे भी मान के बता सकता था, लेकिन नहीं, ये इसी का बेटा बेटी हो जाएगा वो, लेकिन नहीं मानना है, क्योंकि हो सकता है किसी और क्वेश्चन के अंदर कुछ और निकला है तो गलत हो जाए आपका, तो ऐसे सीधा नहीं मानना है, ठीक है। M is married to N, O is grand child of Y हो गया। Who is not in the same generation as M, तो एम और एन की जनरेशन में कौन नहीं आएगा, वाई नहीं आएगा, देखो, ठीक है। L is aunt of O, तो यहाँ पे लिख दिया एल अंट है ओ की।
aunt of O, ठीक है, एल आंट है। N is mother in law of V, M क्या है, मदर इन लॉ है, तो एम का जेंडर पता चल गया, तो एन का जेंडर भी पता चल गया, कपल है तो। अब ये एम मदर इन लॉ यानी कि सास है, सास, इसका मतलब एम और एन का कोई बेटा या बेटा कुछ भी होगा एक यहाँ पे, उसकी शादी जिससे हुई होगी ना वो कौन है, मदर इन लॉ वी है। अब वी का अभी तक जेंडर भी नहीं पता। फिर बोला V and Z are sister in law of each other, V और जेड आपस में एक दूसरे की सिस्टर इन लॉ है, ठीक है। तो यहाँ पे जिसकी भी शादी हुई हुई हो, यहाँ पे जेड आ जाओ, तो वी और जेड को सिस्टर इन लॉ बना दिया गया, तो जेड यहाँ पे आ गया, तो वी यहाँ पे, तो एक बार इसमें बनाओ, ठीक है। तो इसका मतलब जेड क्या है, जेड भी फीमेल है, ठीक है। और जेड और वाई का कोई भाई बहन नहीं हो सकता, और कोई भाई बहन नहीं हो सकता इस जनरेशन में, कोई और आ ही नहीं सकता इनके भाई बहन होने के साथ में। तो जेड को और वी को सिस्टर इन लॉ बनाने के लिए जेड की भाभी बनानी पड़ेगी भाई वी को, तो ये क्या बन जाएगा, कपल बन जाएगा। अब इस डायग्राम को मैंने इसमें लिख दिया, वी क्या है, फीमेल है, और वी की शादी किससे हुई है, वाई से हुई है, तो वाई इनका बेटा हो गया, ठीक है। उसके बाद में वाई की क्या है, एक बेटी है, तो वाई की एक बेटी है, तो वो सर्कल बना दिया, बेटी कौन है हमें नहीं पता अभी तक, और जेड वाई की बहन है, तो जेड को वाई की बहन बना दिया। यहाँ तक तो बहुत ईजी था, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आगे बढ़े, बस एक चीज ध्यान रखनी थी, जेड और वाई का कोई और सिबलिंग नहीं हो सकता, ये लिखा था ना, इसलिए इसकी भाभी होना पड़ा इसको, वी को। आगे बढ़ो, S is married to R, ठीक है, but not a female. S क्या नहीं है, फीमेल नहीं है, लेकिन एस की शादी उससे हुई है, एस फीमेल नहीं है तो एस क्या है, मेल है, ठीक है, और उसकी शादी आर से हुई है तो आर फीमेल है, तो ये एक कपल है। अब देखो ये बनने के बाद मुझे कुछ आइडिया नहीं लग रहा, ये भी इंफॉर्मेशन काम में आ चुकी है, ये इंफॉर्मेशन अभी आएगी, ठीक है, ये इंफॉर्मेशन भी काम में आ चुकी है। अब इंफॉर्मेशन मेरे पास यही बची है, एक तो ये कपल है मेरे पास में, ये एक ग्रैंड चाइल्ड है, एक एल आंट है ओ की, ठीक है। तो ये आंट वाला तो अभी कंफ्यूजिंग है, तो इन दोनों को मैं सोचूंगा, मैं एक तो इसको सोचूंगा, एक इसको सोचूंगा। अब मैं सोचूंगा कि अगर ओ को वाई का ग्रैंड चाइल्ड बनना है, ठीक है, तो वाई के बेटा या बेटी की शादी होना बहुत जरूरी है। अभी तक वाई के किसी बेटे की चर्चा नहीं हुई, तो जो क्वेश्चन अभी तक चर्चा नहीं करी उसको एक बार पेंडिंग मान के चलना है, लास्ट में उसको नहीं मानना है। फिर भाई बेटे की अभी तक चर्चा ही नहीं हुई है तो इसका मतलब बेटा नहीं है, ठीक है। लेकिन लास्ट में अगर कुछ ऐसा हो जाता कि बेटा हो, हो जाता, इसका बेटा होना पड़ता किसी को, तो दिक्कत हो जाती। लेकिन अब लास्ट में इंफॉर्मेशन ही नहीं बची है तो कहाँ से बेटा आ जाएगा? क्वेश्चन में जो दिया गया है वही तो फैमिली के मेंबर है ना, ठीक है, और कोई फैमिली। तो इसका मतलब यहाँ पे जो लड़की आएगी उसकी शादी होना बहुत जरूरी है, तभी तो वो ग्रैंड चाइल्ड देगी भाई को। तो शादी हुआ तो एक कपल ही बचा हुआ है मेरे पास नीचे आने के लिए, उसमें आर फीमेल है तो आर बेटी होगी इसकी, फीमेल होना भी तो जरूरी है। तो उसकी शादी किससे हुई है, एस से हुई है, और ये एक कपल है, ये इन्फॉर्मेशन भी काम में आ गई, ठीक है। अब इसने बोला है कि वाई का ग्रैंड चाइल्ड ओ है, तो ग्रैंड चाइल्ड तो इसी का होगा। अब ओ ये फीमेल नहीं है भाई, इसका जेंडर नहीं पता, ठीक है। अब इसने लास्ट इंफॉर्मेशन ये भी काम में आ गई, लास्ट बची एल इज आंट ऑफ ओ, ठीक है। एल आंट होगी होगी यानी कि एल इस जनरेशन में आएगी, ठीक है, इस जनरेशन में आएगी तो ये तो इसके माता पिता हो गए। अब आप बताओ, या तो एस की बहन होगी एल या आर की बहन होगी इस जनरेशन में आने के लिए, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। अब आर की और बहन नहीं हो सकती क्योंकि देखो ओनली वन डॉटर वाई की, तो आर की और बहन नहीं हो सकती, इसका मतलब बहन किसकी होगी, ये जो बच गई वो एल एस की बहन होगी, तो ओ की अंट हो गई। ये आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। अब क्या बोल रहे हो, एन इज, हाँ तो कोई बात नहीं, इतना दिल पे मत लिया करो तुम लोग, पहले तो सही बताया होगा मैंने, ठीक है। एल को बिल्कुल फैमिली में काउंट करेंगे, ठीक है जी। चलो चलो पहला क्वेश्चन बताओ, How many married couples are there in the family. कुछ लोग बोल रहे थे ना मेंस टाइप क्वेश्चन नहीं करते, तो ऐसे आ जाते मेंस में क्वेश्चन, इससे गंदा लाना तो वो भी ले आएंगे, लेकिन कोई जबरदस्ती थोड़ी जो चीज़ आएगी नहीं वो पढ़नी। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन कुछ अच्छे एग्जाम्स में प्री में भी आ जाते हैं। There are how many married couples there are in the family, तो एक दो तीन, तीन लोगों की शादी हो चुकी है भाई, ठीक है। How many generations are there in the given family, कितनी जनरेशन है भाई, एक दो तीन और चार जनरेशन है। कितनी है भाई, चार जनरेशन है, ठीक है जी। आगे चलो, एक क्वेश्चन हो रहा है भाई ऐसा करो इसको, मैं ये आराम से समझा के दूँ, हर किसी को समझ में आना चाहिए, इन्हीं में तो दिक्कत होती है, लोग समझा के निकल जाते हैं, ठीक है ना, फिर दिक्कत हो जाती है। इसलिए आप क्या करो, आराम से देखो, आराम से समझने की कोशिश करो, हम धीरे धीरे पढ़ लेंगे, लेकिन इनमें दिक्कत आती है समझने में, मुझे पता है, इसलिए मैं दो दो बार रिपीट करके पढ़ा रहा हूँ। मर्ज नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, चलो आ जाओ फिर हम करेंगे इसको, मर्ज भी होगा, सब कुछ हो जाएगा। ये देखो क्वेश्चन बोल रहे ten persons P Q R S T U V W X and Z are there in a family of three generation. तीन जनरेशन है भाई, दादा पिता और बेटा, तीन जनरेशन ही है, मतलब एक एग्जाम्पल दिया है।
There are three married couples, तीन मैरिड कपल हैं, ठीक है भाई, मतलब छह लोग तो ऐसे हो गए इनमें से जो शादी किए हुए हैं, बताओ छह लोग हो गए ना इसमें से शादी किए हुए, और चार लोग अनमेरिड रहेंगे, ठीक है। अब कॉमन सेंस की बात है, अगर मैंने बोल दिया ए बी का बेटा है तो बताओ बी की शादी हुई हुई है या नहीं हुई हुई है, बताओ हुई हुई है ना, तो ऐसे समझ जाना कि कपल कौन है। आ जाओ फिर, there are three married couple, ठीक है, तीन मैरिड कपल हैं तो लिख देना है यहाँ पे थ्री सी, यानी कि तीन कपल हैं, तीन जनरेशन है यानी थ्री जनरेशन है, साइड में लिख देना भाई, भूलना नहीं है इस चीज़ को। अब आगे बोला S is the sister in law of R, S R की सिस्टर इन लॉ है but not married to P, S की शादी पी से नहीं हुई है। इसका मतलब क्वेश्चन ऐसे बात करो तो एस की तो शादी हुई होगी, क्वेश्चन ऐसे बोला एस की शादी पी से नहीं हुई है, इसका मतलब एस की शादी किससे हुई है, ठीक है। और दूसरी एक चीज़ भी मुझे बताना, एक फैमिली की बात कर रहा हूँ, वन फैमिली, एक फैमिली में सिस्टर इन लॉ क्या हो सकती है बताओ? वैसे तो सिस्टर इन लॉ साली भी है, ठीक है, भाभी भी सिस्टर इन लॉ है, कोई लड़की है उसके लिए ननंद भी सिस्टर इन लॉ है। एक फैमिली में आप अपने बारे में सोचो, कोई लड़का हो या लड़की हो, आप अपने बारे में सोचो कि आपकी जो फैमिली होगी उसके अंदर सिस्टर इन लॉ क्या हो सकती है, भाभी ही हो सकती है, ठीक है ना, भाभी ही हो सकती है, ठीक है। या फिर कोई लड़की है तो, तो इसका मतलब S is the sister in law of R, तो एस सिस्टर इन लॉ है, इसको कैसे बनाऊं, यहां से बनाता हूं। एस सिस्टर इन लॉ है किसकी, आर की, तो एस की शादी हुई है किसी से और जिससे शादी हुई है उसकी बहन है आर, ठीक है। तो एस आर की भाभी हुई कि नहीं हुई बताओ? अच्छा, ननंद भी हो सकती है। आपको जब भी एक फैमिली के बारे में सोचें तो S is the sister in law of R, S R की सिस्टर इन लॉ है, तो आप ऐसे बोल रहे हो कि ननंद होने का मतलब क्या हो गया, हम्म, S is the sister in law of R, यानी कि आर की जिससे शादी हुई है, यानी आर भी फीमेल हो गई, आर की जिससे ननंद तो हमेशा लड़की की होती है, ठीक है। इसका मतलब आपको ये भी पता है कि आर क्या हो गई, लड़की हो गई, और आर की जिससे शादी हुई होगी उसका पति है, उसकी बहन है कौन, एस। तब जाके एस की sister in law of R हुई। ये बोल रहे हो आप, देखो समझेंगे आराम से हर पॉसिबिलिटी बात करके। और किसको दिमाग में ये आ रहा है, बोलो तो सही। कदम के भी आ रहा है, अब बहुत लोगों के आएगा। दोनों ठीक हैं, क्या गलत है? देखो इसमें दो पॉइंट मैं बोलूंगा। एक तो आपको आर का जेंडर भी नहीं पता, ठीक है, दूसरा आपको ये नहीं पता आर की शादी नहीं हुई है, ठीक है। ये हो गए नेगेटिव पॉइंट ऊपर वाले केस को काटने के, ठीक है। नीचे वाले केस के पॉजिटिव पॉइंट, क्या इसने बोला है इसकी शादी हुई है, ठीक है। अब मैं बोलता हूँ, ठीक है, एस की शादी हो गई है, है ना। अब एस की शादी हो गई है तो एस को सिस्टर इन लॉ बनना है और अपनी फैमिली में, तो किसकी सिस्टर इन लॉ बनेगी? और लड़की है एस, अपने पति के भाई बहन की तो बनेगी। तो आपको ऐसे दिया गया है कि एस की शादी हो चुकी है किसी के साथ में, फिर एस की सिस्टर इन लॉ कौन, एस किसकी सिस्टर इन लॉ बनेगी? तब तो अपने पति के भाई बहन की बनेगी ना, तब तो अपने पति के भाई बहन की बनेगी, इसलिए ये की है, समझ गए। एस की शादी हो चुकी है, ये है इसमें लॉजिक। अब बोला है but S is sister in law of R but not married to P, ठीक है। तो एस की शादी पी से नहीं हुई है, इसका मतलब आपको देखो ध्यान से ये समझना है, यहाँ पे छोटा सा लिख देना है कि यहाँ पर पी नहीं आएगा। क्या पी आ सकता है यहाँ पे? क्योंकि एस की शादी पी के साथ नहीं हुई है, तो वहां पे मैंने ऐसे लिख दिया P is the son of V, P V का सन है, अभी तो कुछ पता ही नहीं है। P is the son of V, तो वी है भाई साहब, वी का सन कौन है? पी। अब मुझे बताओ वी की शादी हो चुकी है नहीं हो चुकी है? ऐसे ही बच्चा पैदा हो गया, वी की शादी हो चुकी होगी, तो वी एक कपल है, वी मेल है फीमेल नहीं पता, लेकिन वी एक के साथ में किसी न किसी की शादी हुई होगी तभी बेटा पी है। तो ये आप लोगों को मान के चलना है, ठीक है। उसके बाद में आगे क्या बोल रहा है, W is the brother of T, W T का ब्रदर है, कुछ अता पता नहीं है भाई डब्ल्यू टी का, कोई दिक्कत नहीं है। W is the brother of T, W T का भाई है, तो मैंने बना दिया साइड के अंदर, डब्ल्यू टी का भाई है। अब आगे आ जाओ, Z is the father in law of Q, Z भाई साहब फादर इन लॉ है क्यू का। अब जगह ही नहीं है हमारे पास, क्या करें भाई। हम्म, यहाँ बनाते हैं, जेड है फादर इन लॉ। अरे जेड फादर इन लॉ बनाए, ससुर बन गया, तो जेड की शादी होगी कि नहीं होगी? हुई हुई होगी। तो और जेड फादर इन लॉ तो किसी फीमेल के साथ ही हुई होगी, ठीक है। तो जेड एक कपल है, पहले तो पता चल गया। Z is father in law of Q, Q का फादर इन लॉ है ना, इसका मतलब जेड का कोई बेटा या बेटी रहा होगा और उसकी शादी किससे हुई होगी? क्यू से हुई होगी, ठीक है। तो ये यहाँ पे जेड का बेटा या बेटी आएगा यहाँ पे, तो दो कपल ये हो गए। आगे आ जाओ, देखो U is the mother in law of X and married to the brother of R, ये आर यहाँ आ गया, ठीक है। अब ये बोल रहा है U is the mother in law of X, U X की मदर इन लॉ है and married to brother of R, ठीक है, और आर के भाई से यू की शादी हुई है। अब आप लोग मुझे बता देना, आ, ये आर का भाई है कि नहीं है? ये आर का भाई है ना, है ना? क्या इसकी शादी यू से हुई है? इसकी शादी तो एस से हो चुकी है पहले से ही, ठीक है, married to brother of R, ठीक है। तो यू की शादी मतलब यू यहाँ पे नहीं आ सकता, ठीक है, क्योंकि इसकी शादी तो एस से हो चुकी है। तो आर का इसका मतलब एक भाई और होगा, पक्की बात है ये तो, आर का एक भाई और होगा, और उसकी शादी किससे हुई है? यू से हुई है, ठीक है, यू। अब बताओ यू फीमेल होगी कि नहीं होगी? आर के भाई से शादी हुई है यू की, तो यू फीमेल ही होगी ना, इतना क्लियर है। अब मदर इन लॉ ही बनाएंगे, U is the mother of X, अच्छा एक सेकंड एक सेकंड एक second, and married to the brother of R. हाँ तो यू की बात हो रही है ना, यू ने मैरिड की है, ठीक है। U is the mother of X, ये बना देंगे अभी, अभी यू आने दो। फिर आगे देखो, and married to brother of R, तो आर के भाई से यू की शादी हुई है, तो आर का भाई एक तो ये है, इसकी शादी तो एस से हो चुकी है, इसका मतलब आर का एक और भाई है, और उसकी शादी किससे हुई है? यू से हुई है, और U is mother of X, और यू एक्स की मदर है, इसका मतलब एक्स इनका बेटा है बेटी है।
बताओ भाई, समझ गए? इतना आ गया। फिर आ गया जो Q has only one sister, Q के सिर्फ एक ही सिस्टर है भाई। अब क्यू कहाँ है? क्यू था क्या अगले पेज पे कुछ? क्यू के सिर्फ एक सिस्टर है भाई, Q has only one sister, तो यहाँ ओनली लिख देना कि भाई ओनली वन सिस्टर, यहीं लिख दो चाहे, ठीक है, जगह नहीं है वहां पे भी। तो क्यू के सिर्फ एक ही सिस्टर है भाई, हु इज अनमेरिड, और वो क्या है? अनमेरिड है। तो ये जो एक सिस्टर है ये अनमेरिड भी है। भूल, एक भी इंफॉर्मेशन भूल के सुलझाना ही बड़े क्वेश्चन को मुश्किल होता है, एक भी इंफॉर्मेशन भूल गए गड़बड़ सारा का सारा, ठीक है। आ जाओ, एक्स हैज नो सिबलिंग, मतलब एक्स के कोई भाई बहन नहीं है। तो बताओ एक्स के इधर कोई आ सकता है? बताओ दो, कोई नहीं आ सकता, एक्स का कोई सिबलिंग नहीं है। तो एक्स के आगे लिख देना कि नो सिबलिंग, और यहीं लिखना चाहो साइड में तो यहां भी लिख सकते हो नो सिबलिंग, कोई भी भाई बहन नहीं होगा अभी एक्स का। आगे बढ़ जाओ, Z has only one grandson, Z के सिर्फ एक ग्रैंडसन है एंड नो गर्ल चाइल्ड, कोई गर्ल चाइल्ड नहीं है। मतलब जेड के सिर्फ तो एक ग्रैंडसन है और कोई भी ग्रैंड चाइल्ड नहीं है। अब मुझे बताना इसमें कितनी जनरेशन है? तीन जनरेशन है। तो जेड ऊपर ऊपर वाली जनरेशन में आएगा कि नहीं आएगा? जेड ऊपर ऊपर वाली जनरेशन में आएगा। एक जनरेशन तो ये रही और एक जनरेशन ये रही, और उसने ये बोल दिया है कि Z has only one grandson and no girl child, Z के कोई गर्ल चाइल्ड नहीं है। तो बताओ ये एक फैमिली होने के लिए जेड इस, इसका और इसका और इसका बाप होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, यानी कि पिता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, बताओ, क्योंकि जेड ऊपर वाली जनरेशन में आएगा। खुद लॉजिकली सोचना पड़ेगा। देखो भाई सोचने के लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अरे एक्स मेल है बता देंगे, क्योंकि एस का और यू का तो नहीं हो सकता, ये फैमिली नहीं है, ये तो भाभी और वे वैसा मामला हो गया, तो इनके माता पिता फैमिली में नहीं आएंगे, फैमिली में आएंगे ये तीनों के, ठीक है। तो इसका मतलब ये आर और ये जो दो यहाँ पे थे, इनके ऊपर जो कपल होगा वो कौन होगा, उसमें से एक कौन होगा, Z has only one grandson, ये जेड होगा, ठीक है। एंड नो गर्ल चाइल्ड, कोई भी गर्ल चाइल्ड नहीं है भाई इसकी, कोई भी गर्ल चाइल्ड नहीं होने का मतलब क्या है, ये आर भी क्या हो गया, मेल हो गया, क्योंकि इसके तो बेटी तो है ही नहीं, तो तीन बेटे हो गए इसके।
यार ये ऐसे कैसे हुआ, इसमें एक लाइन गड़बड़ है। ये पी के साथ शादी नहीं हुई है, ये आर के लिए बोल रहा है। ये बट की जगह कुछ, एक मिनट रुको, एस आर की सिस्टर इन लॉ है लेकिन पी से विवाहित नहीं है। ऐसे तो कपल ज़्यादा हो जाएंगे, फिर इसमें चौथा कपल भी आ जाएगा, आगे जाके इस आर की शादी भी हो जाएगी, इसने बोला है ना आगे। एक सेकंड रुकना, इस लेकिन को हटाओ यहाँ से और यहाँ लिख दो जिसका, और इस बट की जगह एक सेकंड रुको, ये कई बार क्या है ना टाइपिंग में या कुछ मतलब जहाँ से क्वेश्चन लेते हैं वहाँ पे मिस्टेक होती है क्वेश्चन में, नहीं तो चार कपल हो जाएंगे, पॉसिबल ही नहीं होगा ये क्वेश्चन। इस बट की जगह लगा दो हु, हु इज, नहीं नहीं स्किप नहीं करेंगे, कुछ समझ नहीं आ रहा, सब ऊपर से जा रहा है, तो आप ही लोग बोलते हो सर लेवल पे नहीं पढ़ाते हो। अब ये मुझे मेंस में पढ़ाना चाहिए था, प्री तक का तो मैं करा चुका था, लेकिन कुछ लोगों ने बोला तो मैंने सोचा कराते हैं। ये हु आना चाहिए था यार यहाँ पे, ये गड़बड़ कर देते हैं ना कई बार। अब पूरा क्वेश्चन गड़बड़ हो गया है। एक मिनट रुको, मैं इसको बनाता हूँ, कोई टेंशन की कोई बात नहीं है। इस हु की वजह से थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। ये एक वर्ड में ही देखो अर्थ का अनर्थ हो जाता है। दोबारा से देखना, there are three married couples, तीन मैरिड कपल हैं। S is the sister in law of R who is not married to P. इस बार मैरिड कौन है? हु इज नॉट बोला है, नॉट मैरिड टू पी नहीं, इस बार आर मैरिड है, ठीक है। तो आर को मैरिड करो, देखो आर मैरिड है यानी आर एक कपल है। हम्म, यहीं पे लिख दूँ, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ऐसे। हाँ आर किसी से मैरिड है, ये आगे जो भी आना है वो आ जाएगा, ठीक है। आर मैरिड है और एस को सिस्टर इन लॉ होना है आर का, तो एस कैसे होगी सिस्टर इन लॉ बताओ?
आर जो भी है, मेल फीमेल नहीं पता, आर का जो पति या पत्नी होगा उसकी सिस्टर होगी कि नहीं होगी? एस बताओ। क्लास बंद नहीं होगी, एक बार रुक जाओ थोड़ा सा, मुझे इतना समझ में आ गया ना। सॉरी फॉर दैट, वो एक वर्ड गड़बड़ हो गया था मुझे, फिर आगे जैसे ही मैं गया तो मुझे आइडिया लग गया कि एक कुछ गड़बड़ है इस क्वेश्चन में, ठीक है, है ना। तो थोड़ी सी इसमें जगह की शॉर्टेज पड़ेगी, तो मैं अगले पेज पे बनाऊँ, इसी पे बनाऊँ, कैसे इसको एडजस्ट करें, इसको ऐसे लिखो आप, और आर की शादी हुई। आपके पास तो पेपर पे खूब जगह होगी, मेरे पास बोर्ड पे जगह नहीं है, इसलिए आर की किसी से शादी होगी और उसकी सिस्टर क्या होगी, उसकी सिस्टर इन लॉ हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये शादी पी से नहीं करेगा, ठीक है। ये जो आर है, आर की जो शादी वो पी से नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे पी नहीं आएगा भाई, है ना, आर की शादी पी से नहीं होगी। P is son of V, तो इधर लिखा हुआ P is son of V, ठीक है। तो वी एक कपल है। चलो अब जल्दी जल्दी हो जाएगा। W is brother of T, W brother है टी का। Z is the father in law of Q, तो जेड को father in law of Q अगले पेज पे हमने बनाई रखा है, देखो फटाफट हो जाएगा, नहीं तो छूट जाएगा question. Z father in law of Q, ये हो गया। उसके बाद में देखो U is the mother of X, ठीक है, and married to brother of R, ठीक है। तो U is the mother of X and married to brother of R, तो आर का अभी तक, आर का अभी तक कोई भाई नहीं था, तो आर का भाई बनाना पड़ेगा एक, ठीक है। तो आर का भाई कौन है, कोई भी होगा भाई, और वो मैरिड टू किसके, यू से मैरिड करता है, ठीक है। तो आर का कोई भाई है, उसकी शादी किससे हुई है, यू से हुई है, ये कपल है। और U is the mother of X, U mother है एक्स की, और आगे बोले X has no sibling, X no sibling, यानी इसके कोई भी भाई बहन नहीं है। आगे बढ़ो, Z has only one grandson, Z के केवल एक ग्रैंडसन है, सन है। इसका मतलब जेड इससे ऊपर वाली जनरेशन में आएगा, इसके ऊपर वाली जनरेशन में आएगा, यानी कि आर और इसका किसी का माता या पिता होगा। तो जेड एक कपल है और ये किसके साथ शादी करेगा अभी तक हमें नहीं पता है, क्योंकि उसके एक ग्रैंड ग्रैंडसन है, तो अभी तक ये तो ग्रैंडसन हुआ नहीं है। आगे देखेंगे, Z has only one grandson and no girl child, Z की कोई गर्ल चाइल्ड नहीं है, इसका मतलब आर क्या हो जाएगा, मेल होगा कि नहीं होगा बताओ? आर मेल होगा और आर की शादी किसी फीमेल से हो रही होगी, लेकिन पी से नहीं हुई है। चलो उसके बाद में बोल दिया कि Z has only one grandson, तो यहां लिख देना भाई इसको Z only one grandson, grandson को जीएस लिख दिया मैंने, ठीक है। T is the youngest person of the family, T youngest person है। अब मुझे ध्यान से बोलना एक चीज, यंगेस्ट पर्सन नीचे नीचे वाली जनरेशन में आएगा कि नहीं आएगा?
आएगा ना। और यंगेस्ट जनरेशन नीचे नीचे वाली होगी, या तो ये आएगा, अब इसका तो कोई भाई बहन हो नहीं सकता, तो इसका मतलब इनका कोई ना कोई बेटा बेटी होगा, और वो कौन होगा? यंगेस्ट होने के लिए उसको क्या होना पड़ेगा? टी होने पड़ेगा। तो T youngest person of the family, ठीक है, इतना समझ में आ गया, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो इसमें तीन ही कपल बन रहे हैं। अब आप देखो शादी किस किस की हुई है। एक तो देखो वी की शादी हुई है, यहाँ देखो वी की शादी हुई है, वी का बेटा एक पी है, ठीक है। देखो अब मैं वी को कहाँ कहाँ रख सकता हूँ, शादी हुए तीन ही कपल हो सकते हैं, तीन से ज्यादा कपल नहीं हो सकते। या तो वी यहाँ आएगा, या वी यहाँ आएगा, या वी यहाँ आएगा। अगर वी यहाँ आ गया तो वी का एक बेटा हो जाएगा पी, ठीक है, वी का एक बेटा हो जाएगा पी हो जाएगा। और जैसे ही वी का बेटा पी हो जाएगा तो क्या इस बात की गारंटी रह जाएगी कि टी सबसे छोटा है? नहीं रह जाएगी, इस बात की गारंटी नहीं रह जाएगी, इसलिए यहां पे नहीं आ सकता, ठीक है, वी यहां पे नहीं आ सकता। वी यहां पे आ जाएगा तो पी इसका बेटा हो जाएगा, तो इसका तो कोई सिबलिंग ही नहीं हो सकते, तो वी यहां भी नहीं आ सकता, इसका मतलब वी यहीं आएगा। और वी मेल फीमेल अभी तक नहीं पता। और वी का एक बेटा कौन है? पी है, तो पी इसका मतलब यही बेटा बचा है इस कपल का, तो एक ही बेटा की जगह है नीचे, तो ये वाली इंफॉर्मेशन काम में आ चुकी है। फिर बोल दिया गया डब्लू टी, डब्लू भाई है टी का, ठीक है, तो डब्लू भाई है टी का, तो ये बोल दिया गया है, तो ये तो हमारी मजबूरी हो गई, डब्लू भाई है टी का, ठीक है। लेकिन अभी भी आपको ये मान के चलना है कि डब्लू बड़ा भाई है, टी हमेशा यंगेस्ट ही रहेगा। यहाँ पे मजबूरी में बोल दिया है, इसलिए ये नहीं बोला कि इसका भाई बहन होगा ही नहीं, लेकिन अपन अपनी तरफ से उसको नहीं लिख सकते थे, ठीक है। चलो, तो ये भी इंफॉर्मेशन नो सिबलिंग वाली भी काम में आ गई, ये भी मैंने लिख दिया, ठीक है। Z has only one grandson, Z के केवल एक ही ग्रैंडसन है। बताओ भाई जेड के कितने ग्रैंडसन हैं? केवल एक ही ग्रैंडसन है, ठीक है। तो इसका मतलब डब्लू ग्रैंडसन है ना जेड का, एक ही है, तो बाकी क्या होंगी? ग्रैंड डॉटर, तो इनके जेंडर पता चल गया, इतना हो गया। कोई इन्फॉर्मेशन बच गई, ये भी काम में आ गई। इन्फॉर्मेशन नहीं छोड़नी है कोई भी। क्या बोल रहा था? जेड ओ और नीचे एक क्यू आएगा एक जगह पे, हम्म, तो जेड तो यहाँ पे आ चुका है, और जेड के नीचे एक कपल आएगा जिसका क्यू होगा, तो जेड के नीचे एक कपल में क्यू आ रहा है, तो जेड के नीचे बेटा बेटी में किसका कपल बच रहा है? ये बच रहा है, तो यहीं आएगा क्यू, बताओ और कहीं आ सकता है? नहीं आ सकता है, ठीक है। और आगे उसने क्या दिया है? ओनली वन सिस्टर अनमेरिड, तो ये देखो ओनली वन सिस्टर अनमेरिड है, तो बस ठीक है।
क्यू बचा है तो क्यू आ गया ना अगले वाले से, यहाँ पे डायग्राम बनाया था ना हम लोगों ने एक, वहाँ से आ गया, ये डायग्राम बनेगा इसका। सॉरी फॉर दिस, ठीक है, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा मैं, ठीक है, अगर हम लोग नहीं करते तो नहीं समझ में आता। चलो अब फटाफट फटाफट देख लो। What is the ratio of male members to the female members of the family respectively, निकाल सकते हो आप लोग, ठीक है। एस टी से किस प्रकार संबंधित है, ये संबंध देख लो भाई। एस क्या लगता है टी का, एस टी का क्या लगता है, ऊपर वाली जनरेशन में और माता पिता नहीं है तो फीमेल है तो आंटी लगेगी, आंट लगेगी, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये है भाई, ऐसा सही कुछ है, ये मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, ठीक है। पिछले वाला क्वेश्चन अगर गड़बड़ नहीं होता तो ये करा देते, ये मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, आप लोग कर लीजिएगा। कोशिश करना, मैं आंसर आपको चैट पे भिजवा दूंगा या फिर मैं पीडीएफ वीडीएफ कहीं से कुछ करवा दूंगा, ठीक है ना। देखो ये क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, इनमें टाइम लगता है। एक क्लास में दो ही क्वेश्चन हुए आप सोच रहे हो, लेकिन इतना मतलब समझ में आना चाहिए, टाइम लगता है चीज़ों को पहली बार जब सीखते हैं तब, ठीक है ना। पहली बार जब सीखते हैं तो गाड़ी को 20 किलोमीटर चलाने में भी हम 2 घंटे लगा सकते हैं, और जब सीखने के बाद चलाएंगे तो बहुत स्पीडली चला सकते हैं। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा।